जय हिंद everyone, my name is Muktak Singh Rathore और दोस्तों आज का हमारा टॉपिक होने वाला है mauryan empire यानी कि मौर्य साम्राज्य। जिससे पहले कि मौर्य साम्राज्य के चैप्टर की हम शुरुआत करें, मैं चाहता हूं कि एक बार आप नजर मारें इधर इस इंडियन सबकॉन्टिनेंट के मैप के ऊपर, जिसके ऊपर बहुत बड़े पार्ट पर नीले रंग से छाया हुआ। अब ये जो नीला रंग यहाँ पे छाया हुआ है ये इंडिकेट करता है कि mauryan empire का एक्सपेंशन कितना रहा था। दरअसल mauryan empire का एक्सपेंशन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, कश्मीर, पूरा मेनलैंड इंडिया, बांग्लादेश, इतने पूरे इलाके में mauryan empire स्प्रेड था, जो कि आज के इंडियन सबकॉन्टिनेंट या आज के इंडिया से भी ज्यादा दूर तक फैला हुआ था। तो ये जानना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि कौन-कौन से रूलर्स थे जिन्होंने इतना बड़ा एम्पायर बनाया, क्या-क्या अलग-अलग रूलर्स ने इसमें कॉन्ट्रीब्यूशंस दिए, इसका कल्चर कैसा था और यहाँ के रूलर्स इतने बड़े साम्राज्य को रूल कैसे किया करते थे और अपने पीछे वो क्या विरासत छोड़ के गए। साथ ही साथ हम इस चैप्टर के अंदर आज इंट्रोडक्शन करेंगे पोस्ट मौर्यन पीरियड का भी, कि पोस्ट मौर्यन पीरियड में चीज़ें किस तरह से हुई थी, mauryan empire के डिक्लाइन के बाद कौन-कौन सी मेजर पावर्स आई थी जिन्होंने उनको पॉलिटिकली सक्सीड किया था। लेक्चर की शुरुआत करते सबसे पहले हम बात करेंगे कि mauryan empire का राइज कैसे हुआ था, इसका उदय कैसे हुआ था, क्योंकि आखिरी चैप्टर में जब हम बात कर रहे थे तब हमने महाजनपद पीरियड की बात करी थी, हमने मौर्य, हमने मगध के एम्पायर की राइज की बात करी थी और मगध के एम्पायर के राइज में हमने देखा था कि नंद डायनेस्टी ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। फॉरेन इन्वेजन्स के बारे में भी हमने वहां पे बात करी थी। तो इन सारी पॉलिटिकल पॉलिटिकल उथल-पुथल के बीच में mauryan empire कहां से आ गया, सबसे पहले उसी के बारे में बात करेंगे, राइज ऑफ मौर्यंस। अच्छा एक काम करते हैं, चलिए ठीक है, राइज ऑफ मौर्यन तो हम करेंगे ही सही, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूं कि एक बार हम ये देखें कि हमारे पास में mauryan empire की जो भी आज मैं हिस्ट्री बताऊंगा, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो कि कोई सोर्सेज होने चाहिए हिस्ट्री के, क्योंकि मैं तो तब पैदा नहीं हुआ था ना जब mauryan empire था, तो मैं कैसे बता रहा हूँ, किस बिहाफ पे बता रहा हूँ आपको। तो कुछ सोर्सेज हैं हमारे पास में। तो सबसे पहले अपन ये देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं जिनसे हमको मौर्यन पीरियड की हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं सोर्सेज ऑफ मौर्यन हिस्ट्री। अभी जो सोर्सेज ऑफ मौर्यन हिस्ट्री है इसको फर्दर हम क्लासिफाई करेंगे दो पार्ट्स में, और ये दो पार्ट्स कौन से होंगे? एक पार्ट होगा लिटरेरी सोर्सेस और दूसरा पार्ट होगा आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस।
यानी कि पुरातात्विक अवशेष जो हमको वहां से मिले, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स जो हमको मिले, उनसे भी बहुत कुछ जानकारी मिलती है। और बहुत सारे ऐसे लिटरेचर्स थे जो उस दौर में लिखे गए या उसके आसपास के दौर में लिखे गए, जिससे हमको अगेन मौर्यन पीरियड के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती है। लिटरेचर्स में पहले लिटरेचर का नाम मैं लूंगा जिसका नाम है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस एक वो लिटरेचर है जिसमें तो लिखा था वैशाख दत्त ने। वैशाख दत्त नाम के स्कॉलर ने मुद्रा राक्षस नाम के लिटरेचर का क्रिएशन किया था। मुद्रा राक्षस की कहानी ये कहानी होती है जिसमें ये पता चलता है कि किस तरह से आचार्य चाणक्य, जो विष्णुगुप्त के नाम से भी जाने जाते थे, और उनके साथी, उनके शिष्य chandragupta maurya, इन दोनों ने किस तरह से नंद वंश, नंद डायनेस्टी को पूरी तरह से खत्म किया, उसको अपरूट किया और उसके बाद में mauryan empire की स्थापना करी। तो जो मौर्यन पीरियड की शुरुआती हिस्ट्री है उसकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमको मुद्रा राक्षस नाम के लिटरेचर से मिलती है, वो लिटरेचर जिसको वैशाख दत्त ने क्रिएट किया है। दूसरा इंपॉर्टेंट लिटरेचर जो हमको मौर्यन पीरियड की बहुत सारी इंफॉर्मेशन देता है, that is called as Indica. Indica को मैगस्थनीज ने लिखा था। मैगस्थनीज जो कि एक ग्रीक थे और सेल्यूकस निकाटोर के राजदूत थे, उनके एम्बेसडर थे, जिनको रिसीव किया गया था भारत में chandragupta maurya के दरबार में। काफी साल भारत में बिताने के बाद में इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था इंडिका। नाम से ही जाहिर हो रहा है कि भारत के ऊपर वो लिखा गया था ग्रंथ और भारत के बारे में बहुत सारी बातें उसके अंदर बताई गई थी। तो इंडिका से, क्योंकि वो इंडिया के स्पेसिफिकली इंडिया के ऊपर ही लिखा हुआ था और पर्टिकुलरली मौर्यन पीरियड के बारे में ही लिखा हुआ था, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स बन जाता है मौर्यन पीरियड की हिस्ट्री का। लेकिन बात ऐसी है कि आज की तारीख में इंडिका सर्वाइव भी नहीं करता है। लेकिन जब तक इंडिका ने सर्वाइव किया था एंशिएंट वर्ल्ड में, उसे कई विद्वानों ने पढ़ा था, कई ग्रीक स्कॉलर्स ने पढ़ा था और उन स्कॉलर्स ने इंडिका को पढ़ के इंडिका के ऊपर अपनी कमेंट्रीज लिखी थी। तो वो कमेंट्रीज आज सर्वाइव करती हैं और उन कमेंट्रीज के बेसिस पे हमको ये पता चलता है कि इंडिका में क्या लिखा होगा और इंडिका के रेफरेंसेस लिए जाते हैं और उन कमेंट्रीज के आधार पे समझा जाता है कि भाई इंडिका में ये बातें लिखी हुई थी और मौर्यन पीरियड में चीज़ें सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव अलग-अलग किस तरह से रही थी, जिसके बारे में आज अपन चैप्टर में बात भी करेंगे। यानी कि जब मैं आपको चैप्टर में किसी टॉपिक के बारे में बता रहा हूँ तो मैं आपको ये रेफरेंस दूंगा कि ये टॉपिक, ये इन्फॉर्मेशन हमको किस लिटरेचर से मिल रही है। अभी मैं आपको सिर्फ लिटरेचर के नाम बता रहा हूं। तीसरा इंपॉर्टेंट लिटरेचर जिससे हमको मौर्यन पीरियड के बारे में काफी इंफॉर्मेशन मिलती है वो है अर्थ अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र जिसको आप सभी जानते हैं कि आचार्य चाणक्य ने कौटिल्य पेन नेम यूज करके लिखा है, यानी कि लिखा तो आचार्य चाणक्य या आचार्य विष्णुगुप्त ने ही है, लेकिन लिखते वक्त उन्होंने अपनी कुटिल बुद्धि का प्रयोग किया था, इसीलिए कहा था कि कौटिल्य हूं मैं, मतलब एक कुटिल व्यक्ति उसको लिख रहा था, तो उन्होंने खुद को एड्रेस किया है कौटिल्य कह के, इसीलिए कौटिल्य का अर्थशास्त्र कहा जाता है, जो अगेन उसी दौर में लिखा गया था। इसीलिए अर्थशास्त्र के अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमको मिलती है मौर्यन पीरियड की। अब हम बात करते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस की, यानी कि पुरातात्विक अवशेष। बहुत सारे ऐसे रिमेन्स हमको मिले हैं मौर्यन पीरियड के जो कि आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स हैं, और उससे बहुत कुछ हमको पता चलता है, जिसमें सबसे पहला और इंपॉर्टेंट आता है इंस्क्रिप्शंस ऑफ अशोक। इनके बारे में भी हम चैप्टर के अंदर बात करेंगे, कौन-कौन सी इंस्क्रिप्शन थी और उन इंस्क्रिप्शन से क्या-क्या सूचना हमको मिलती है मौर्यन पीरियड के बारे में। एम्परर अशोक ने अपने मैसेजेस को फैलाने के लिए पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में कई जगह बड़ी-बड़ी रॉक्स के ऊपर और कई जगह पिलर्स के ऊपर अपने मैसेजेस एनग्रेव करवाए थे, इंस्क्राइब करवाए थे, और उन्हें ही एम्परर अशोक की इंस्क्रिप्शन कहा जाता है। 1832 से लेके 1837 के बीच में जेम्स प्रिंसेप नाम के एक ब्रिटिश स्कॉलर्स इन सारे इंस्क्रिप्शंस के ऊपर लिखे हुए मैसेजेस को डिकोड करते हैं। इन सारे इंस्क्रिप्शंस और पिलर्स की इन सारे इंस्क्रिप्शंस और पिलर्स को खोजा तो मेजर जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम में था, लेकिन उसको डिकोड किया, उसके ऊपर लिखा क्या था, ये जेम्स प्रिंसेप की खोज थी। और उसके बाद हमको पता चला कि ये इंस्क्रिप्शन एम्परर अशोक के हैं और एम्परर अशोक के क्या मैसेजेस हैं, क्या पॉलिसीज रही थी, वो सब अपने को इससे पता चलेगी आगे चैप्टर के अंदर। दूसरा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है सोर्स, वो है पैलेस ऑफ chandragupta maurya. सम्राट chandragupta maurya का एक पैलेस के रिमेन्स मिले हैं प्रेजेंट डे पटना के कुम्हारर से, और वहां से भी थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन हमको मिलती है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। और तीसरा इंपॉर्टेंट सोर्स जो बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन फिर भी एक सोर्स अपन उसको मान लेते हैं, वो है रॉक कट केव्स।
and sculptures. Sculptures यानी मूर्ति कला या मूर्तियां। तो बहुत सारी मूर्तियां भी हमको मिली हैं और कुछ रॉक कट केव्स भी मिली हैं जो मौर्यन पीरियड का आर्किटेक्चरल इनोवेशन भी हुआ करता था, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये वो सारे स्रोत हैं, मेन स्रोत तो ये लिटरेचर्स ही हैं और उसी के साथ साथ ये आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस भी है। इन सारे स्रोतों के एनालिसिस के बाद में हिस्टोरियंस ने कंक्लूड किया है मौर्यन पीरियड के इतिहास को, जिसको क्रमबद्ध तरीके से क्रोनोलॉजिकली हम अभी स्टडी करेंगे। सबसे पहले अब हम बात करेंगे राइज ऑफ मौर्यंस कि भाई किस तरह से राइज हुआ था, राइज ऑफ मौर्यंस। अब आप सभी इस बात को जानते हो कि mauryan empire की स्थापना, उसका एस्टैब्लिशमेंट chandragupta maurya के हाथों किया गया था। तो सबसे पहले वो पॉइंट हम नोट कर लेते हैं और उसको समझ लेते हैं। Mauryan empire was founded by Chandragupta Maurya. कब फाउंड किया गया था वो भी इसके आगे लिख लेते हैं, इन द ईयर 323 बीसी। 323 वर्ष ईसा पूर्व, जीसस क्राइस्ट के जन्म के 323 साल पहले इस मौर्य वंश की स्थापना की गई थी। ऑब्वियसली एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं इसमें ऐड कर देता हूं, with the help of Chanakya. अब ये जो दो लाइन लिखी है ना, इन दो लाइन के पीछे की कहानी क्या है वो मैं आपको बताता हूं। और ये कहानी हमको कहां से पता चलती है? ये कहानी हमको मुद्रा राक्षस से पता चलती है। मुद्रा राक्षस जो कि गुप्ता एज में लिखी गई थी, वैशाख दत्त नाम के स्कॉलर ने इस कहानी की रचना करी थी। अब इस कहानी में एग्जैक्टली कितनी सच्चाई है ये कहना तो मुश्किल होगा, लेकिन कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है और मुझे लगता है कि इस कहानी में काफ़ी कुछ सच्चाई होगी। होता यह है कि भारत के ऊपर अलेक्जेंडर का इन्वेजन हो रहा होता है और क्योंकि अलेक्जेंडर का इन्वेजन बड़ा खतरनाक था, इससे पहले अलेक्जेंडर जिन जिन भी इलाकों में गया था सब दूर वो जीत गया था। इसीलिए तक्षशिला, जो कि आज के पाकिस्तान में नॉर्थ में सिचुएटेड एक टाउन है, जो उस समय इंडियन सबकॉन्टिनेंट का ही हिस्सा हुआ करता था, वहां पर एक बहुत बड़ा स्टडी सेंटर हुआ करता था। बहुत सारे विद्यालय थे वहां पे और देश विदेश से स्टूडेंट्स वहां पे पढ़ने आते थे। वहीं पर एक बहुत बड़े प्रोफेसर थे जिनका नाम था चाणक्य। अब चाणक्य नाम इनका क्यों था? वैसे तो इनका ओरिजिनल नाम विष्णुगुप्त था, इनके माता पिता ने इनका नाम विष्णुगुप्त रखा था, लेकिन इनके फादर का नाम चणक था, तो क्योंकि चणक के ये पुत्र थे इसीलिए कई लोग इनको चाणक्य कह के बुलाते थे। और जब अर्थशास्त्र की इन्होंने रचना करी थी तब अपना पेन नेम कौटिल्य यूज किया था। तो ये तीन नाम एक ही इंडिविजुअल के। तो आचार्य विष्णुगुप्त इस बात को रियलाइज करते हैं कि अगर अलक्षेंद्र, उस समय अलेक्जेंडर को भारत में अलक्षेंद्र कहा जाता था, कि अगर अलक्षेंद्र का हमला भारत में सफल हो गया तो वो भारत के संस्कृति को तबाह कर सकता है और अपनी संस्कृति भारत के ऊपर थोप सकता है। तो अपनी संस्कृति से प्रेम करने वाले, अपनी संस्कृति के ऊपर गर्व करने वाले आचार्य विष्णुगुप्त को ये एहसास हुआ कि मुझे अपने देश की रक्षा के लिए देश के राजाओं को इकट्ठा करना चाहिए और एक मजबूत सेना बनानी चाहिए जिससे आगे नहीं बढ़ सके सिकंदर, क्योंकि टुकड़ों में बटी हुई राज, टुकड़ों में बटे हुए राज्यों को या सेना को तो वो आराम से हरा देगा। यूना पर्शिया में यानी कि फारस में वो एक बहुत बड़ी आर्मी को डिफीट करके ऑलरेडी आ रहा था जो लगभग ढाई लाख की थी, जो डरायस द थर्ड की थी। तो ये बड़ी टेंशन की बात थी कि उत्तर पश्चिम के छोटे छोटे राजा कैसे उससे डील करेंगे। तब फिर ये आते हैं धनानंद के पास, जो उस समय नंद वंश के रूलर थे, जिनका एम्पायर बहुत बड़ा था। आज का बिहार, आज का झारखंड, आज का बंगाल, आज का बांग्लादेश, आज का उड़ीसा, आज का मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, ईस्टर्न राजस्थान, दिल्ली, हरियाणा, इतने इलाकों में फैला हुआ इनका साम्राज्य था जिनका नाम था धनानंद। तो धनानंद ही एक ऐसे शासक लगे आचार्य चाणक्य को जो शायद अलेक्जेंडर को अपनी ताकतवर सेना के दम पर रोक सकते थे। लेकिन धनानंद को सही वक्त पर जागना होगा, धनानंद को सही वक्त पर अपनी आर्मी को मोबिलाइज करना होगा और अलर्ट रखना होगा, तब वो अलेक्जेंडर को, अलक्षेंद्र को रोक सकते थे। और उसे ही अलर्ट करने के लिए आचार्य चाणक्य नंद वंश के दरबार में जाते हैं। लेकिन जब दरबार में जाते हैं और इस बारे में उनकी बात धनानंद से होती है तो वो बात बिगड़ जाती है। धनानंद काफी घमंडी और काफी करप्ट इंसान था और आचार्य चाणक्य की बात को वो एक ऑफेंस की तरह ले लेता है। आचार्य चाणक्य धनानंद को इस बात को इस तरह से पोर्ट्रे करते कि ये तुम्हारे लिए भी खतरा हो सकता है, और धनानंद बिगड़ जाता है कि मेरे लिए कौन खतरा हो सकता है, मैं तो निपट लूंगा सबसे। तो आचार्य चाणक्य क्योंकि आचार्य थे जल्दी गुस्सा हो गए, और जब वो जल्दी गुस्सा हो गए तो ये गुस्सा धनानंद से सहन नहीं हुआ और धनानंद ने तुरंत आदेश दे दिया कि भाई आचार्य चाणक्य की हत्या करवा दी जाए। अब ये आदेश एकदम से आ गया कि आचार्य चाणक्य को मृत्यु दंड दे दिया जाए।
लेकिन तभी धनानंद के दरबार में उनका एक मिनिस्टर था जिनका नाम था राधा, जिनका नाम था अमात्य राक्षस। अमात्य राक्षस ने धनानंद को रोका और धनानंद से ये कहा कि धनानंद, आप इनकी हत्या मत करो, ये ब्राह्मण है, आपको ब्रह्म हत्या का पाप लग सकता है, आप कोई और इनको सजा दे सकते हो अगर आपको बुरा लगा है इनकी बात का तो। तो फिर धनानंद एक ऑर्डर पास करते हैं कि इस ब्राह्मण को अभी उठाकर धक्के मार मारकर इस दरबार से बाहर फेंक दिया जाए, इसकी इंसल्ट की जाए। अब जब ये इंसल्ट आचार्य चाणक्य की होती है, धनानंद तो राजा था, वो जो चाहता था वो कर सकता था, वो हो भी सकता था, वो हुआ भी। आचार्य चाणक्य इस इंसल्ट को बहुत सीरियसली लेते हैं और आचार्य चाणक्य उसी वक्त जो एक चोटी वो रखते थे, हेड शेव रखते थे, चोटी रखते थे, ज़्यादातर ब्राह्मण प्रोफेसर उस वक्त ऐसे ही रहते थे, तो वो अपनी उस चोटी को खोल देते हैं और वो कहते हैं कि ये चोटी अब खुली हुई रहेगी और इस शिखा का बंधन अब तभी होगा जब धनानंद और उसके वंश का समूल नाश होगा, उसके बाद ही ये चोटी वापस बंधेगी। तो आचार्य चाणक्य अब अपना लक्ष्य बना लेते धनानंद का नाश करना। तो मुद्रा राक्षस कहानी एक ऐसे पड़ाव पे आ जाती है जहां आचार्य चाणक्य जो धनानंद से मदद मांगने आए थे, धनानंद को ही अपना दुश्मन मान लेते और धनानंद को अपना दुश्मन मानकर आचार्य चाणक्य वापस उत्तर की तरफ जा रहे होते हैं। तभी उनको रास्ते में हिमालय की तराई में, अब आचार्य चाणक्य की योजना ये थी कि वो किसी क्षत्रिय राजकुमार को ढूंढेंगे, उस क्षत्रिय राजकुमार को अपना हथियार बनाएंगे, उसको ट्रेनिंग देंगे, उसको मोटिवेशन देंगे, उसको गाइडेंस देंगे और उसके दम पर एक सेना खड़ी करेंगे और यही सेना सिकंदर के साथ मिल जाएगी। अब इनकी योजना में बदलाव आ गया था। भाई पहले जो अलक्षेंद्र इनके लिए दुश्मन था, अब उस अलक्षेंद्र का ये उपयोग करना चाहते थे धनानंद को समाप्त करने के लिए। योजना ये थी कि पहले अलक्षेंद्र का उपयोग किया जाएगा धनानंद को समाप्त करने के लिए, बाद में अलक्षेंद्र इस इलाके की पूरी बागडोर उस राजकुमार के हाथ में सौंप के जाएगा जिसने अलक्षेंद्र की मदद करी होगी। और इस तरह से जब सारी पावर हमारे पास में आ जाएगी तब हम अलक्षेंद्र के विरुद्ध विद्रोह कर देंगे और उसके चंगुल से भी निकल जाएंगे। तो एक तीर से दो निशाना लगाना चाहते थे आचार्य चाणक्य। और इसी योजना के बारे में सोचते हुए जब वो वापस तक्षशिला जा रहे थे तो रास्ते में हिमालय की तराई में उनको किसी कबीले में रुकना पड़ा। रात्रि विश्राम के लिए, नाइट हॉल्ट के लिए उनको हॉल्ट करना पड़ा। वहीं पर उन्होंने एक लड़का देखा, जिस लड़के के अंदर उनको वो लीडरशिप क्वालिटीज दिखाई दी। 10-11 साल की या 11-12 साल की उम्र रही होगी उस लड़के की। उस लड़के के अंदर उनको वो लीडरशिप क्वालिटीज दिखाई दी जैसा वो अपने लिए एक राजकुमार चाह रहे थे। हालांकि वो लड़का किसी बड़े राज्य का राजकुमार नहीं था, अधिक से अधिक वो उस कबीले के सरदार का बेटा था, जो कि क्लियर नहीं है कि एग्जैक्टली क्या था वो। लेकिन हाँ, उस लड़के को इन्होंने उनके माँ बाप से परमिशन ली और शायद कुछ 3000 पण भी दिए और उस लड़के को खरीद लिया या अपने पास में रख लिया और उस लड़के को लेके तक्षशिला गए।
अब योजना ये थी कि तक्षशिला जाके उसको ट्रेन किया जाएगा, उसकी ट्रेनिंग होती है, पॉलिटिकल ट्रेनिंग, मिलिट्री ट्रेनिंग, जो कि किसी राजकुमार के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, वो सारी ट्रेनिंग उनकी होती है। और बाय दैट टाइम अफगानिस्तान से ग्रेजुअली आगे बढ़ते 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 अलक्षेंद्र भारत के अंदर भी पहुंचने लग जाता है। इसमें लगभग अलक्षेंद्र को तीन से चार साल लगते हैं, क्योंकि अफगानिस्तान के और भारत की सीमा पर जो खैबर के दर्रे मौजूद हैं, वहां पे मौजूद जो ट्राइब्स थी वो ट्राइब्स अलक्षेंद्र को बहुत कड़ी टक्कर देती है और अलक्षेंद्र इजीली आगे नहीं बढ़ पाता है। वो क्यों ऐसा हुआ था? अलक्षेंद्र बड़ी बड़ी सेनाओं को पराजित कर देने वाला खैबर के दर्रों में तेजी से आगे नहीं बढ़ पाया, क्योंकि उसकी सेना बनी ही नहीं थी पहाड़ी इलाकों और दर्रों के इलाके में लड़ने के लिए, उसकी सेना बनी थी मैदानी इलाकों में लड़ने के लिए। तो पहाड़ों में रहने वाली इन जुझारू और जंगजू ट्राइब्स ने अलेक्जेंडर को बहुत कठिन वक्त दिखाया और इसीलिए अलेक्जेंडर इन ट्राइब्स को एक के बाद एक न्यूट्रलाइज करता हुआ जब आगे बढ़ा तो उसमें उसको बहुत साल लगे। इतने समय में आचार्य चाणक्य ने अपना मोहरा तैयार कर लिया था, उसको ट्रेन कर दिया था। उस लड़के की उम्र अब पंद्रह सोलह साल हो चुकी थी। पंद्रह सोलह साल की उम्र उसकी हो चुकी थी लगभग। तब अलक्षेंद्र का उत्तर पश्चिम भारत के अंदर दाखिला होता है सिंधु नदी को पार करके। और यहाँ पे मुद्रा राक्षस से हमको ये पता चलता है कि अलक्षेंद्र दोस्ती कर लेता है या अलक्षेंद्र से दोस्ती कर लेता है तक्षशिला का राजा, जिसका नाम आम्भी बताया गया है। आम्भी उससे दोस्ती कर लेता है, अलक्षेंद्र को सिंधु यानी कि इंडस रिवर पार करने में काफी हेल्प करता है। और उसके बाद एक ग्रीक हिस्टोरियन है जो लिखते हैं कि एक लड़का आता है अलक्षेंद्र के पास में जिसकी उम्र करीब पंद्रह सोलह साल होती है। और ये जो लड़का होता है जिसकी उम्र लगभग पंद्रह सोलह साल होती है, ये एक मिलिट्री हेल्प ऑफर करता है अलेक्जेंडर को। ये अलेक्जेंडर को अपने पांच हजार सैनिकों की टुकड़ी लेके आता अपने साथ में। पांच हजार कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं थी, लेकिन वो जो भी तादाद थी, ये तादाद अलेक्जेंडर के लिए इसीलिए इंपॉर्टेंट थी क्योंकि अलेक्जेंडर को जब भारत में आगे बढ़ना था, ना उसको भाषा आती थी भारत की, ना उसके पास अच्छे इंटरप्रीटर्स थे, ना उसको ठीक से रास्ता पता था, ना ही भारत के योद्धा कैसे लड़ते, उनकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस क्या है अब तक ठीक से पता चल पाई थी। तो अलेक्जेंडर ने उस लड़के की मदद को स्वीकार कर लिया। ग्रीक हिस्टोरियंस इस लड़के का नाम बताते हैं सेंड्रोकॉटस। मैं लिख के एक मिनट आपको बताता हूं, फिर उसको मिटा भी दूंगा बाद में। उस लड़के का नाम बताते हैं सेंड्रोकॉटस। ज्यादातर आज के हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि वो जो सेंड्रोकॉटस मेंशन्ड है as a Greek, as an Indian, जो हेल्प लेके आता है, जो कि यंग लड़का था, he is none other, he is none other, he is none other than, एक minute, give me a moment.
He is none other than, अब आप समझ ही गए होंगे नन नन अदर देन कौन है, फिर भी मैं लिख देता हूँ, नन अदर देन चंद्रगुप्त। क्योंकि जो ग्रीक्स थे उनका प्रोनाउंसिएशन जो है बहुत अलग होता था इंडियन से, तो वो चंद्रगुप्त ठीक से प्रोनाउंस नहीं कर पाते थे, तो शायद उन्होंने उसको मिस प्रोनाउंस करके सेंड्रोकॉटस कर दिया, लेकिन एक्चुअली वो चंद्रगुप्त ही था जो मदद लेके आया था according to the plan of Acharya Chanakya कि उनका मोहरा अलक्षेंद्र की मदद करेगा, अलक्षेंद्र का विश्वास जीतेगा, धनानंद को खत्म करने में हेल्प करेगा। तो फिर इसी विश्वास के दम पे अलक्षेंद्र जब इस इलाके को जीत के वापस ग्रीस जाएगा तो सारी बागडोर इसके हाथ में सौंप के जाएगा, और जब इसके हाथ में बागडोर आएगी तब फिर ये अलक्षेंद्र के खिलाफ विद्रोह कर देंगे और इस तरह इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। तो ये प्लान था आचार्य चाणक्य का। ये आया, अलेक्जेंडर ने इनकी मदद स्वीकार भी करी, ये आगे बढ़े भी। लेकिन फिर मैंने आपको बताया था कि एक जबरदस्त लड़ाई होती है, एक इंडियन रूलर होता है, बहुत छोटा, छोटे से किंगडम का रूलर होता है जिसका नाम पुरु या पुरस होता है। ग्रीक वर्ड में पुरस था और इंडियन टर्म्स में पुरु था। तो पुरु अलेक्जेंडर को कड़ी टक्कर दे देता है। छोटी सी सेना थी उसकी, लेकिन बड़ी जबरदस्त लड़ाई करती। हालांकि हार पुरस की होती है, पर अलक्षेंद्र के लिए जीत बहुत महंगी साबित होती है, उसका बहुत नुकसान होता है। और कहीं ना कहीं यूनानी सेना, ग्रीक आर्मी का मोराल भी बहुत डाउन हो जाता है। इसीलिए ग्रीक आर्मी नॉर्दर्न इंडिया में अब पहुंच चुकी थी ब्यास नदी के किनारे तक, जो कि आज के पाकिस्तान, आज के पं-, भारत के पंजाब के पठानकोट के ठीक नॉर्थ में है। और वहां पे आखिरी कैंप लगाया था ग्रीक आर्मी ने, जिसके बाद ग्रीक आर्मी ने म्यूटिनी कर दी। उन्होंने कहा कि हमें आगे बढ़ना ही नहीं है, जो छोटी सी सेना ने हमको इतनी कड़ी टक्कर दी तो आगे धनानंद की सेना बैठी हुई है, तीन तीन चार चार लाख की उसकी इन्फेंट्री है, पचास हजार की घुड़सवार सेना है, वो क्या हाल करेगी हमारा। पुरस के डेढ़ सौ हाथियों ने हमारे कई सैनिक मार डाले, धनानंद के पास तो तीन हजार हाथी हैं, वो क्या हाल करेंगे हमारा। तो इसीलिए अलेक्जेंडर वापस चला गया। जब अलेक्जेंडर वापस चला गया, आचार्य चाणक्य का प्लान ए पूरी तरह फेल हो गया, क्योंकि प्लान ए यही था कि वो पहले अलेक्जेंडर की मदद लेंगे और धनानंद को डिफीट करेंगे, बाद में अलेक्जेंडर के खिलाफ विद्रोह करेंगे। लेकिन अब प्लान ए फेल हो गया। अब प्लान बी ये था कि अब ये खुद ही करना है, तो अब खुद कैसे किया जाए ये। तो मुद्रा राक्षस कहानी यहाँ पे बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात बताती है। वो ये बताती है कि आचार्य चाणक्य ने उत्तर पश्चिम में मौजूद जितने भी छोटे-छोटे राजा थे, जो इकट्ठे नहीं थे, एक नहीं थे, या तो आपस में लड़ते ही रहते थे, इन राजाओं को इकट्ठा करना चाहा। इन्होंने पहले भी इन राजाओं को इकट्ठा करना चाहा था, लेकिन वो हुए नहीं थे। क्यों? क्योंकि पहले आचार्य चाणक्य देश की रक्षा की बात कर रहे थे, तो उस वक्त तो जिसका जो राज्य होता था वही उसका देश होता था। तो सबने बोला कि मेरे देश की तरफ तो नहीं आ रहा ना अलेक्जेंडर, तो मैं क्यों लड़ूं, मैं क्यों टेंशन लूं।
तो आचार्य चाणक्य को ये बात समझ में आ गई थी कि ये राजा एक भी लायक नहीं है राजा बनने के, सब लालची है और अपने ज़मीन के छोटे से टुकड़े को ही अपना देश मानते हैं, भारत को एक देश की तरह नहीं मानना चाहते। लेकिन क्योंकि ये लालची थे तो आचार्य चाणक्य ने इनसे उस, उनको उसी भाषा में समझाया जिस भाषा में समझ सकते थे। आचार्य चाणक्य ने इनको लालच दिया कि ठीक है, आप सब एक हो जाओ, अगर हम एक होकर एक बड़ी सेना बना देते हैं तो ये बड़ी सेना के दम पर हम धनानंद को टक्कर दे सकते हैं, उसको हरा भी सकते हैं। और अगर हमने धनानंद को हरा दिया तो सोचो धनानंद का कितना बड़ा साम्राज्य है, उसको आप सब में और हम में आपस में हम लोग बांट लेंगे। अब ये ट्रिक काम कर गई इनकी। ये राजा क्योंकि लालची थे, देशभक्त नहीं थे, तो इन्होंने बोला लालच में हमको बड़े बड़े टुकड़े मिलेंगे ज़मीनों के, बड़े राज्य हो जाएंगे हमारे। तो इस लालच में इन्होंने चंद्रगुप्त का और आचार्य चाणक्य का साथ देने का फैसला कर लिया और फिर देखते ही देखते कई छोटे और मीडियम साइज के किंगडम्स इनके साथ जुड़ गए, तो इनकी मिलिट्री स्ट्रेंथ थोड़ी बढ़ी। लेकिन आचार्य चाणक्य, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में एक फ्रेज होता है कीपिंग नो स्टोन अनटर्न्ड, ऐसा कुछ भी नहीं था जो छोड़ छूट जाए, जिसकी वजह से धनानंद हारने से बच जाए। कोई भी ऐसे, कोई भी ऐसा एफर्ट छोड़ना नहीं चाहते थे। राजा तो इकट्ठे कर लिए थे लालच देके, लेकिन इन्होंने ये भी कोशिश करी कि धनानंद को अंदर से भी तोड़ा जाए, क्योंकि धनानंद एक बहुत करप्ट इंसान था, एक अनजस्ट रूलर था, अन्यायी शासक था। इसीलिए आचार्य चाणक्य ये बात जानते थे कि आज धनानंद के अंदर से भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो उससे डिससेटिस्फाइड होंगे, और ऐसे ही लोगों को हमको तोड़कर अपने साथ मिला लेना है, तो वो अंदर से विद्रोह करेंगे जब हम बाहर से हमला करेंगे, और ये दो तरफा हमला जब धनानंद के ऊपर होगा उसको समझ नहीं आएगा कुछ, और तब उसके हारने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी। ऐसा ही एक मिनिस्टर था धनानंद का जिसका नाम था शकटार। ये शकटार वो मिनिस्टर था धनानंद का जिसकी पुत्री थी जो बहुत सुंदर थी, और धनानंद को वो पसंद आ गई थी, तो धनानंद ने उससे जबरदस्ती मैरिज कर लिया था, जबकि वो नहीं करना चाहती थी धनानंद के साथ में मैरिज, पर वो फोर्सफुल मैरिज हो गया था। तो कहीं ना कहीं शकटार के मन में धनानंद के लिए खटास थी। हालांकि अभी भी वो धनानंद का मिनिस्टर था, लेकिन कहीं ना कहीं आचार्य चाणक्य जानते थे कि इसके साथ गलत हुआ है और ये इंसान टूट सकता है, और अगर ये इंसान टूट गया तो समझो धनानंद टूट गया, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन पे बहुत बड़ा मिनिस्टर था। आचार्य चाणक्य शकटार तक अपना संदेश पहुंचाते हैं और शकटार को ये बात बताते हैं कि शकटार अगर तुम हमारा साथ दो तो दोबारा इस पूरे साम्राज्य में ऐसा किसी के साथ हम नहीं होने देंगे जैसा कि तुम्हा-, तुम्हारे साथ और तुम्हारी पुत्री के साथ में हुआ है। अगर तुम चाहते हो कि किसी और के साथ ऐसा ना हो तो हमारा साथ दो। बिल्कुल जिस पॉइंट पे चोट लग सकती थी शकटार को, वही पॉइंट पे उन्होंने वार किया और शकटार टूट गया। तब अंदर से शकटार टूट गया था और उसने प्रॉमिस कर दिया था कि भाई जब आप आदेश करोगे मैं अंदर से विद्रोह करवा दूंगा।
और साथ ही साथ इन्होंने कई राजाओं को साथ में मिला लिया था और कई राजाओं को साथ में मिलाने के बाद में हमले की तैयारी कर ली थी। हमला होता है पहली बार में नंदवंश को पराजित नहीं कर पाए, लेकिन दो तीन बार के हमलों में और आंतरिक विद्रोह, ये सारी चीज़ जब एक साथ होने लग गई तो नंद वंश और नंद साम्राज्य पूरी तरह उथल पुथल मच गई वहां पे। और देखते ही देखते नंद साम्राज्य का पतन यानी कि उसका डिक्लाइन शुरू हो गया और उसी फेज में फाइनल और जोरदार अटैक कर दिया आचार्य चाणक्य, chandragupta maurya और उनके साथी राजाओं ने। और इस तरह धीरे धीरे करके इन्होंने नंद वंश को समाप्त कर दिया युद्ध में और धनानंद मारा गया। धनानंद भी मारा गया, धनानंद के जितने पुत्र थे उन पुत्रों को भी पकड़ पकड़ के मार डाला गया। और आचार्य चाणक्य ने अपनी शपथ पूरी करी कि जब तक मैं इसका समूल नाश नहीं कर दूंगा, इसको अपरूट नहीं कर दूंगा, इसका वंश समाप्त नहीं कर दूंगा, तब तक शिखा नहीं बांधूंगा, यानी कि अपनी चोटी, खुली हुई चोटी नहीं बांधूंगा। वो खुली हुई चोटी उन्होंने अब बांधी और अपनी शपथ को पूरा किया, अपने बदले को पूरा किया। लेकिन बात सिर्फ बदले की नहीं थी, बात सिर्फ इतनी नहीं थी कि उनको कोई पर्सनल बदला लेना था, वो सिर्फ एक पॉइंट था। सही मायनों में आचार्य चाणक्य चाहते थे कि प्रजा को एक अच्छा राजा मिलना चाहिए, और क्योंकि उन्होंने खुद चंद्रगुप्त को ट्रेन किया था तो वो जानते थे कि अगर कोई अच्छा राजा सिद्ध हो सकता है इस पूरे साम्राज्य के लिए, इस पूरे एम्पायर के लिए, तो वो सिर्फ चंद्रगुप्त हो सकता है। और इसीलिए उन्होंने चंद्रगुप्त को सम्राट घोषित किया। लेकिन यहां पे फिर मुद्रा राक्षस में एक ट्विस्ट आता है, क्योंकि वो सारे राजा जिन्होंने साथ इसीलिए दिया था क्योंकि वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जब धनानंद मारा जाएगा तो इस पूरे साम्राज्य का बंटवारा होगा हम सबके बीच में। आचार्य चाणक्य ने साफ मना कर दिया चंद्रगुप्त को कि हम किसी तरह का कोई बंटवारा नहीं करने वाले किसी से, क्योंकि इन राजाओं में और धनानंद में कोई फर्क ही नहीं है। अगर हमने इनके हाथ में सत्ता सौंप दी तो लोगों को फिर वैसे ही राजा मिलेगा, भ्रष्ट, अन्यायी। तो हमने इसीलिए धनानंद को नहीं मारा सिर्फ क्योंकि उसने हमारा अपमान किया था। हम सही में चाहते हैं कि प्रजा को एक अच्छा राजा मिले। लेकिन अब उनका क्या जो अपना क्लेम लेके खड़े हुए थे। आचार्य चाणक्य ने इन राजाओं को एक एक करके, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में कॉन्स्पिरेसी, हिंदी में षड्यंत्र करके मरवाना शुरू कर दिया, जिसको असैसिनेशंस भी बोलते हैं। राजनीतिक कारणों से जब किसकी हत्या की जाती तो उसको असैसिनेशन भी कहते हैं। तो आचार्य चाणक्य ने इन सारे राजाओं को जो क्लेम कर रहे थे अपने अपने इलाके, अपने अपना पोर्शन, उन सारे राजाओं को असैसिनेट करवाना शुरू कर दिया, मारना शुरू कर दिया। और आचार्य चाणक्य ने इस काम को कभी भी गलत नहीं माना। चंद्रगुप्त तक ने उनसे कहा था कि ये तो धोखा हुआ सीधा सीधा कि हमने वादा किया था और जब वो लेने आया तो हमने उनको मार डाला। तो आचार्य चाणक्य का सीधा सा कहना था कि मेरे लिए प्रजा सबसे ऊपर है, प्रजा खराब राजा के हाथों में मैं नहीं जाने दूंगा, और इसीलिए मैं चाहता हूं कि तुम ही राजा बने रहो, बाकी मैं देख लूंगा, तुम मत करो इंटरफेयर। आचार्य चाणक्य ने इन सारे राइवल्स को मरवा दिया और उसके बाद मौर्य वंश की स्थापना हो पाई थी सही मायनों में। लेकिन एक मिनिस्टर था जो कि धनानंद का मिनिस्टर था और बड़ा केपेबल था, और उसने भी ये शपथ ले ली थी कि जिस तरह चाणक्य ने धनानंद की हत्या करी है, मैं भी चंद्रगुप्त की हत्या करूंगा। और उस मिनिस्टर का नाम था अमात्य राक्षस। ये वही अमात्य राक्षस है जिन्होंने इस कहानी की शुरुआत में चाणक्य की जान बचाई थी। तो चाणक्य चाहते थे कि अमात्य राक्षस पकड़े जाएं, लेकिन मारे नहीं जाएं। और पकड़े जाके भी चाणक्य का ऐसा कोई प्लान नहीं था कि उनको इम्प्रिजन किया जाए। आचार्य चाणक्य का ये प्लान था कि इनको पकड़ा जाए, लेकिन पकड़े जाने के बाद इनका पूरा रिस्पेक्ट किया जाए और इन्हें प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए चंद्रगुप्त मौर्य का, क्योंकि ये काफ़ी केपेबल इंसान है, काफ़ी लायक पर्सन है उस पोस्ट के लिए। ये काम आचार्य चाणक्य भी कर सकते थे, लेकिन आचार्य चाणक्य को एक महान ग्रंथ की रचना करनी थी और उसके लिए उनको बहुत समय चाहिए था। इसलिए वो चाहते थे कि उन्हीं के जैसा कोई काबिल इंसान, कोई योग्य व्यक्ति, कोई केपेबल पर्सन प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन संभाल ले, ताकि आचार्य चाणक्य उस जिम्मेदारी से फ्री हो और एक ग्रंथ की रचना कर सके। जब इन्होंने अमात्य राक्षस को पकड़ा, तो अमात्य राक्षस को पकड़ने के बाद अमात्य राक्षस को किस तरह से इन्होंने पकड़ा, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, लेकिन अभी मैं उसमें जाऊंगा तो ये कहानी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो उसको लॉन्ग स्टोरी कट शॉर्ट करके मैं बताता हूँ कि इन्होंने अमात्य राक्षस को पकड़ा। इनकी और अमात्य राक्षस की बिल्कुल जैसे चेस चलता ना शतरंज, वैसी चालें चल रही थी। अमात्य राक्षस कोशिश कर रहा था चंद्रगुप्त को मारने की, एक के बाद एक, एक के बाद एक, और ये उसकी हर कोशिश को फेल कर रहे थे। और इसी प्रोसेस में इन्होंने एक दिन अमात्य राक्षस को पकड़ लिया। अमात्य राक्षस को पकड़ के ये कहा कि भाई तुम प्राइम मिनिस्टर बनो, जिसको तुम मारना चाह रहे हो वो एक अच्छा रूलर है और तुमको उसका प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए और उसकी उसी निष्ठा से, उसी लॉयल्टी के साथ उसकी सर्विस करनी चाहिए जैसी तुम उस करप्ट और अनजस्ट रूलर की करते थे जिसका नाम धनानंद था। आचार्य चाणक्य अमात्य राक्षस को यह भी समझाते हैं कि राजा का कर्तव्य प्रजा की रक्षा करना, प्रजा का भला करना होता है। मैंने तुम्हारे राजा को मार दिया, क्यों? क्योंकि मैं प्रजा का भला चाहता हूं। अगर तुम भी प्रजा का भला चाहते हो, एक मिनिस्टर का काम राजा की चापलूसी करना नहीं है या राजा का गुलाम बन के रहना नहीं है, बल्कि राजा को सही सलाह देना है। तुमने शायद धनानंद को सही सलाह दी होगी पर उसने मानी नहीं, पर यह मानेगा। तुम इसकी सेवा करो, अगर तुम इसकी सेवा करोगे तो ये प्रजा की सेवा होगी और प्रजा की सेवा से बढ़कर किसी मिनिस्टर या किसी राजा के लिए कुछ भी नहीं हो सकता। क्योंकि अमात्य राक्षस समझदार इंसान था आप लोगों की तरह, इसीलिए अमात्य राक्षस मान गए इस बात को, अपनी दुश्मनी की भावना उन्होंने छोड़ दी, चंद्रगुप्त मौर्य के मिनिस्टर बन गए और आचार्य चाणक्य उस ग्रंथ की रचना में लग गए जो आगे चल के अर्थशास्त्र कहलाया, जो पंद्रह किताबों का एक पूरा कंपाइलेशन है।
जिसके अंदर आचार्य चाणक्य ने बताया है कि एक शासक को शासन करना कैसे चाहिए। आचार्य चाणक्य चाहते थे कि उनका जो ज्ञान है कि एक शासक को शासन करना कैसे चाहिए, चंद्रगुप्त तक सीमित ना रहे, ये जाना चाहिए किताब के द्वारा जनरेशन आफ्टर जनरेशन, ताकि हर दौर में किसी को ये पता रहे कि अगर मैं राजा हूं तो मुझे शासन करना कैसे चाहिए। तो उन्होंने उस ग्रंथ की रचना करी और इस तरफ chandragupta maurya का शासन शुरू हुआ। तो ये पूरी कहानी है जो कि इन दो लाइंस को एक्सप्लेन करती है। दो लाइंस हम बड़ी इजीली लिख देते हैं। Mauryan Empire was founded by Chandragupta Maurya in the year 323 BC with the help of Acharya Chanakya. लेकिन इसके पीछे का क्या संघर्ष रहा है, कितना ज्यादा इन लोगों को स्ट्रगल करना पड़ा था, क्या-क्या चैलेंजेस आए थे, वो सब कुछ इस मुद्रा राक्षस नाम के लिटरेचर में था जो मैंने एज इट इज आपको बताया। एक तो ये पॉइंट है इंपॉर्टेंट। दूसरा मैं इसके साथ लिख ही देता हूं वापस, the entire chapter, the entire chapter हटा के स्टोरी लिख देता हूं। The entire story is mentioned in, the entire story is mentioned in Mudra Rakshas written by Vaishakh Dutt during the Gupta age. अब ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है कि कहानी है मौर्यन एज की, लेकिन लिखी गई है गुप्त एज में। तो ऐसा क्यों? कहानी मौर्यन एज की तो मौर्यन एज में क्यों नहीं लिखी गई? दरअसल इंडिया में क्या होता था, इंडिया के अंदर ट्रेडिशन लिखने का इतना नहीं होता था, इंडिया के अंदर ट्रेडिशन कहानियां सुनाने का ज्यादा होता था। इसीलिए इंडिया में फोकलोर्स और फोकटेल्स बहुत चला करते थे, लिटरेचर्स रिलेटिवली कम बना करते थे। तो कई जनरेशन तक मौर्यन पीरियड में जो घटनाएं हुई थी, ये घटनाएं कहानियों के तौर पर जेन-, जनरेशन आफ्टर जनरेशन ट्रांसफर की जा रही थी। लेकिन इस कहानी का इतना इंपॉर्टेंस था, इस इंपॉर्टेंस को समझते हुए गुप्ता एज में वैशाख दत्त नाम के विद्वान ये निर्णय लेते हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो जनरेशन आफ्टर जनरेशन बोल बोल कर पास की जा रही है, तो इसको अब एक स्क्रिप्चर में लिखना जरूरी है, स्क्रिप्टाइज करना जरूरी है। तब फिर वैशाख दत्त ने उसको एक स्टोरी के फॉर्म में क्रिएट किया था और उससे हमको पता चला कि भाई किस तरह से मौर्य साम्राज्य का उदय होता है।
अब जब मौर्य साम्राज्य का उदय हो ही गया है तो अब हम बात करेंगे कि मौर्य साम्राज्य के अंदर कौन-कौन से रूलर्स आए थे, उन रूलर्स के क्या-क्या अचीवमेंट्स थे, क्या-क्या आपको याद रखना है। सबसे पहले रूलर की जब हम बात करेंगे तो ऑब्वियसली उनका नाम है chandragupta maurya। Chandragupta maurya कब से लेके कब तक रूल करते हैं, ये पहली चीज होती है जो आपको याद रखना होती है। 323 बीसी से लेके 298 बीसी तक ये रूल करते हैं। अच्छा खासा रूलिंग पीरियड रहा था 25 साल का इनका। अब इनकी लाइफ कैसी हुई थी उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट इनके बारे में लिखेंगे, according to Puranas he originated from a humble family. ये एक फैक्ट याद रखना कि पुराण ये कहते हैं कि chandragupta maurya एक हम्बल फैमिली से था, मतलब निचले परिवार से था, कोई बहुत ऊंचे खानदान का ये नहीं था। पहली चीज तो ये, ये पुराण कहते हैं। लेकिन बुद्धिस्ट सोर्सेस कुछ और बात कहते हैं। According, according to the, according to the Buddhist sources या Buddhist literatures, he originated from Shakya Kshatriya family. दोनों ही लिटरेचर्स में बहुत विरोधाभास है। एक ये कह रहा है कि ये हम्बल ओरिजिन था इनका, लोअर ओरिजिन था, शायद शूद्र थे। बुद्धिस्ट सोर्सेस कह रहे हैं कि ये शाक्य क्षत्रिय वंश से ओरिजिनेट हुए थे। अब शाक्य क्षत्रिय वंश का भी एक इंपॉर्टेंस है, क्योंकि दो चैप्टर पहले हमने बात करी थी बुद्धिज्म की, और वहां पे मैंने आपको बताया था कि लॉर्ड बुद्ध जो पहले राजकुमार सिद्धार्थ थे, ये भी शाक्य क्षत्रिय वंश के अंदर पैदा हुए थे। तो बुद्धिस्ट लिटरेचर्स ये कह रहे हैं कि ये उसी परिवार के थे जिस परिवार के कभी लॉर्ड बुद्ध रहे थे, उसी वंश के थे। लेकिन पुराण इनको किसी क्षत्रिय वंश का नहीं मानता है। दोनों लिटरेचर्स में थोड़ा विरोधाभास है, दोनों ही हमको याद रखना है। फिर हम अगली बात करते हैं इनकी उपलब्धियों की बात कर रहे हैं हम लोग, है ना। तो अब ये तो लिख ही लिया आपने कि 323 बीसी में इन्होंने रूल शुरू किया, तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है। अब इनका ग्रेटेस्ट अचीवमेंट क्या था? His greatest success was to unify the Gangetic and Indus plains. एक नक्शे के माध्यम से इसको अपन समझते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा हूं मैं। तो this is like the Indian subcontinent. रफली I am drawing this, this is the Indian subcontinent. अब क्योंकि इंडियन सबकॉन्टिनेंट बना रहा हूं तो पाकिस्तान भी इसमें मैं बना देता हूं, कुछ ज़्यादा ही ब्रॉड हो गया पाकिस्तान, ये बना दिया पाकिस्तान। This is रफली द इंडियन सबकॉन्टिनेंट। अब जब मैं कहता हूं गैंजेटिक प्लेन्स, तो गैंजेटिक प्लेन्स कौन से हैं? These are the Gangetic plains. आज का उत्तर प्रदेश, दिल्ली का इलाका, उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा है, फिर उसके बाद बिहार, फिर बंगाल और बांग्लादेश, ये सब गैंजेटिक प्लेन्स का इलाका है। सिमिलरली जो सेंट्रल इंडिया का इलाका है वो भी गैंजेटिक प्लेन्स ही कहे जाते हैं, तो यहाँ पे भी लिख लेते हैं गैंजेटिक। ये पूरा जो इलाका है, these are the Gangetic plains. इतना इलाका तो चंद्रगुप्त को तभी मिल गया था जब उसने धनानंद को डिफीट किया था, लेकिन उसने इंडस प्लेन्स को भी एक्वायर किया। अब इंडस प्लेन्स कहाँ पे सिचुएटेड है? ये जो पूरा पाकिस्तान का इलाका है और कश्मीर का इलाका, Indus plains, these are the Indus plains. उत्तर पश्चिमी भारत में जो मैदानी इलाके हैं जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों से बनते हैं वो इंडस प्लेन्स है। जो गंगा और उसकी सहायक नदियों के फैले हुए इलाके हैं वो गैंजेटिक प्लेन्स है। और इसलिए मैंने गैंजेटिक प्लेन्स को सेंट्रल इंडिया तक रखा, क्योंकि सेंट्रल इंडिया से निकलने वाली चंबल नदी जाके मिलती है यमुना में और यमुना जाके मिलती गंगा में, तो वो जो कैचमेंट एरिया है गंगा का वो सेंट्रल इंडिया तक फैला हुआ है। तो चंद्रगुप्त का सबसे बड़ा अचीवमेंट ये था कि इन्होंने पहली बार पॉलिटिकली यूनिफाई किया था। मैंने यहाँ पे शायद पॉलिटिकली नहीं लिखा है, इसको लिख देता हूँ पॉलिटिकली Politically unify Indus plains and Gangetic plains, ये इंपॉर्टेंट बात है। पहली बार भारत के उपमहाद्वीप में ये चीज हो रही थी कि सिंधु घाटी और गंगा घाटी का राजनीतिक एकीकरण हो रहा था। और ये इन्होंने किया कैसे था, क्या एक्शन किया था जिससे ये हो पाया था, तो वो भी मैं लिख देता हूं। He did this by defeating Seleucus Nicator. कई लोग इसको सेल्यूकस निक्टर भी बोलते, कोई निकाटोर भी बोलते। तो सेल्यूकस निकाटोर या सेल्यूकस निक्टर जो था वो एक ग्रीक कमांडर था अलेक्जेंडर द ग्रेट का। अब अलेक्जेंडर द ग्रेट तो चला गया था इस इलाके से, लेकिन वो इलाका जीत के गया था उत्तर पश्चिम भारत का, तो यहाँ पे अपने कमांडर्स बिठा के गया था। बट फिर अलेक्जेंडर की डेथ हो जाती है, तो उसके जो कमांडर्स थे वो इन इलाकों के इंडिपेंडेंट रूलर्स बन गए थे। और आचार्य चाणक्य ने चंद्रगुप्त को वार्न किया था कि यहाँ पे जो ये ग्रीक्स बैठे हुए हैं सेल्यूकस निक्टर के लीडरशिप में, ये खतरनाक है, इनको आगे बढ़ के हमको हराना पड़ेगा और पीछे खदेड़ना पड़ेगा अफगानिस्तान की तरफ। ऐसा करने से हमको बहुत फर्टाइल इलाका भी अपने हाथ में मिलेगा, साथ ही साथ वो स्ट्रेटेजिकल पोजीशन भी मिल जाएगी जहां से भारत में घुसा जा सकता था, यानी कि खैबर के पासेस, बोलन के पासेस, गोमल के पासेस, ये वो दर्रे होते थे जहां से सारे हमलावर भारत में घुसते थे। तो आचार्य चाणक्य का प्लान ये था कि अगर सेल्यूकस निक्टर को हम हरा देते हैं तो उसको पीछे खदेड़ देंगे और उसको पीछे खदेड़ के ये दर्रे ब्लॉक कर देंगे, पासेस को ब्लॉक कर देंगे, जिससे दोबारा ये इन्वेडर्स अंदर नहीं आने पाए भारत के। इस तरह के इन्वेडर्स को एंशिएंट इंडिया में बहुत बुरी नज़रों से देखा जाता था। इन्वेडर को कभी भी अच्छी नज़र से नहीं देखा जा सकता, इन्हें मलेच्छ कहा जा सकता। तो आचार्य चाणक्य ने कहा चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त से कि इन मलेच्छों को हमको पीछे धकेलना पड़ेगा, उसके लिए हमको इनसे युद्ध करना पड़ेगा। और तब आचार्य चाणक्य के कहने पर चंद्रगुप्त की सेनाएं आगे बढ़ी और उन्होंने सेल्यूकस निकाटोर को डिफीट किया और उसको डिफीट करके उसके साथ में ट्रीटी साइन करी। ट्रीटी के तहत इन्होंने चंद्रगुप्त के लिए ये सबसे पहली शर्त ये रखी कि चंद्रगुप्त का विवाह सेल्यूकस निकटोर, निकाटोर की बेटी से होगा, जिसका नाम हेलेना था। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए कि आज तो चंद्रगुप्त जीत गया, लेकिन लड़ाई में कुछ कहा नहीं जा सकता, कल कौन जीत जाए, सरप्राइज अटैक कर दे, कोई खास हथियार उसको मिल जाए, कोई दूसरे देश की मदद मिल जाए, पासक कभी भी पलट सकता है। इसलिए कहते हैं अपने दुश्मन को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए। लेकिन आचार्य चाणक्य का ये प्लान था कि अगर सेल्यूकस की बेटी की शादी चंद्रगुप्त से हो जाती है तो कल को अगर सेल्यूकस ताकतवर भी हो गया तो चंद्रगुप्त पे हमला नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि चंद्रगुप्त अब उसका दामाद है। चंद्रगुप्त को नुकसान मतलब उसकी बेटी को नुकसान, और इसीलिए उसकी पुत्री से विवाह करवाया, हेलेना से विवाह करवाया चंद्रगुप्त का। इस तरह के मैरिजेस को वैदिक काल में राक्षस विवाह कहा जाता था। साथ ही साथ सेल्यूकस को यह भी कहा कि आप ये पूरे इंडस के प्लेन से पीछे हट जाओगे और आप चले जाओगे आज के अफगानिस्तान में। वो भी सेल्यूकस को करना पड़ा। और इसके साथ ही इन्होंने पूरा डोमिनेट कर लिया ग्रीक पावर को और इंडस प्लेन्स पूरी तरह से मौर्यंस के कंट्रोल में आ गए। तो ये अचीवमेंट करने वाला पहला रूलर भारत का chandragupta maurya था, जो कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था। अब अगर मैं पूरा इस तरह से मार्क कर दूं इसको क्रॉस लाइंस में, तो ये जो पूरा इलाका है, ये पूरा इलाका, इस पूरे इलाके का सम्राट कौन बन गया था? इस पूरे इलाके का सम्राट बन गया था chandragupta maurya, जो कि एक बहुत बड़ी बात थी। अब सिर्फ पेनिनसुलर इंडिया बचा हुआ था जीतने के लिए, बाकी पूरा राज्य अब चंद्रगुप्त ने जीत लिया था। ये बहुत बड़ा अचीवमेंट था। कुछ और बातें चंद्रगुप्त के बारे में जो आप याद रख सकते हैं वो ये है, ही embraced Jain religion in the later stage of his life, in the later stage of his life. अपने जीवन के उत्तरार्ध में, लेटर स्टेज में इन्होंने जैन रिलीजन फॉलो करना शुरू कर दिया था और इसी में and became a Jain monk, and became a Jain monk. साथ ही साथ ultimately, ultimately he practiced Santhara and died. बाद में इन्होंने संथारा नाम की एक प्रैक्टिस करी जैन रिलीजन फॉलो करने के बाद, जिसमें धीरे-धीरे कोई जैन मुनि या जैन भिक्षु खाना और पीना त्यागना शुरू कर देता है और ऐसे करके धीरे-धीरे उनकी जान निकल जाती। इस हद तक वो चले जाते कि वो खाना और पीना छोड़ ही देते कंप्लीटली, और उसके बाद उनकी डेथ हो जाती है। वो ये मानते हैं कि ऐसा करने से उनको लाइफ और डेथ की साइकिल से छुटकारा मिल जाएगा और मोक्ष प्राप्त हो जाएगा। तो क्योंकि ये इतना डिवोटेड हो गए थे जैन रिलीजन के लिए और इतना इंस्पायर्ड हो गए थे कि इन्होंने एक्सट्रीम प्रैक्टिस करी, जो जैन रिलीजन की मोस्ट एक्सट्रीम प्रैक्टिस हो सकती वो इन्होंने करी एंड ही डाइड। कहाँ पे इनकी डेथ हुई थी तो वो भी मैं लिख देता हूँ, एट श्रवण, एट श्रवण बेलगोला। कहाँ पे है श्रवण बेलगोला? कर्नाटक। प्रेजेंट डे कर्नाटक में श्रवण बेलगोला है जहां पे इनकी डेथ हुई थी। तो this was the story of Chandragupta Maurya, किस तरह से वो रूलर बनते हैं आचार्य चाणक्य की मदद से। बड़ा स्ट्रगल रहा, 10-11 साल की उम्र से वो स्ट्रगल इनका शुरू हो गया था, बहुत लंबा पीरियड स्ट्रगल किया, रूलर बने, रूल किया 25 साल तक, तमाम बड़ी उपलब्धियां प्राप्त करी। लेटर स्टेज में जैन बन गए और बाद में जैन मुनि बन के काफ़ी समय बिताने के बाद श्रवण बेलगोला पे संथारा के थ्रू अपनी लाइफ को एंड किया। This was the story of Chandragupta Maurya. लेकिन कहानियां खत्म नहीं होती है, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद आते हैं अगले रूलर जिनका नाम था बिंदुसार। अब ये जो बिंदुसार नाम के रूलर होते हैं, इनका टाइमलाइन देख लेते हैं। सबसे पहले कब से लेके कब तक रूल किया, तो पिछले रूलर गए थे 298 बीसी में, तो वहीं से इनका रूल शुरू होगा and he ruled up to 273 BC। इतने साल तक ये रूल करते हैं। ये भी लगभग, अ, अगर कैलकुलेट अपन करें तो 25 इयर्स तक ये भी रूल करते हैं। और क्या इनके अचीवमेंट्स होते हैं वो देख लेते हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट अचीवमेंट आपको इनका याद रखना है वो है he started expeditions in towards, sorry, South India. He started expedition towards South India and defeated 16 kingdoms. Ultimately conquering them, ultimately conquering them. अब अगर पिछले नक्शे पर अपन जाएं यहाँ पे इंडियन सबकॉन्टिनेंट के मैप पे, तो अब जीतने के लिए बचा क्या था? दक्षिण का इलाका बचा हुआ था जीतने के लिए, क्योंकि बाकी तो सब कुछ विरासत में मिल ही गया था बिंदुसार को। तो बिंदुसार ने क्या किया, इस तरह से एक्सपेडिशन शुरू किया। मैं डॉट से इंडिकेट कर रहा हूं बिंदुसार के एक्सपेंशन को। तो इस तरह से बिंदुसार ने दक्षिण की तरफ आगे बढ़ना शुरू किया और दक्षिण की तरफ आगे बढ़ते हुए उन्होंने कई किंगडम्स को डिफीट करना शुरू किया। थोड़े से डॉट्स और लगा देता हूँ, बड़ा अच्छा लग रहा है लगाते हुए। यहाँ पे साइड में एक इंडेक्स भी अपन बना देंगे जिससे कि थोड़ा अंदाज़ा हो जाए कि कौन सा पॉइंट जो है इसको मार्क कर रहा है। ये तो ये जो है एक इंडेक्स जैसा बना देते हैं यहाँ पे अपन। इस इंडेक्स में इस तरह के जो इंडिकेशंस हैं, इस तरह की जो मार्किंग्स है वो इंडिकेट कर रही है चंद्रगुप्त, और उसके बाद जो इस तरह की मार्किंग्स हैं वो इंडिकेट कर रही है बिंदुसार। थोड़ी सी जगह और बची, उसको बाद में यूज करेंगे हम। तो बिंदुसार ने क्या किया, दक्षिण की तरफ आगे बढ़ना शुरू किया और दक्षिण की तरफ आगे बढ़ते हुए बिंदुसार ने बहुत सारे किंगडम्स को जीत लिया। बहुत सारे ऐसे किंगडम्स थे जिन्होंने बिंदुसार के सामने सरेंडर कर दिया था। बहुत सारे ऐसे किंगडम्स थे जिन्होंने बिंदुसार के सामने सरेंडर कर दिया, उसके साथ मित्रता कर ली, उसको अपना ओवरलॉर्ड मान लिया, उनको बिंदुसार ने माफ कर दिया। लेकिन वो सारे जो बिंदु बिंदुसार से दोस्ती नहीं करते हैं, मित्रता नहीं करते हैं, उन सभी का बिंदुसार ने घात कर दिया। इसीलिए बिंदुसार को ये टाइटल मिला, he was also titled as Amitra Ghat. इनको टाइटल मिला अमित्र घात, मतलब वो रूलर्स जो इनसे मित्रता नहीं करते, इनकी ओवरलॉर्डशिप को एक्सेप्ट नहीं करते, वो मारे जाएंगे, वो मार दिए गए। और इसलिए टाइटल इनको मिला अमित्र घात। मित्रों को नहीं मारा, अमित्रों का घात कर दिया।
आ, इसी अमित्रघात को कई ग्रीक लिटरेचर्स में एमिट्रोचेट्स कहा गया है। बहुत सारे ऐसे ग्रीक लिटरेचर्स लिखे हुए हैं जिसमें इनको एमिट्रोचेट्स कहा गया है, बट वो एमिट्रोचेट्स ग्रीक प्रोनाउंसिएशन है जो कि इतना अच्छा हिंदी प्रोनाउंसिएशन कर नहीं सकते थे या संस्कृत प्रोनाउंसिएशंस कर नहीं सकते थे, तो थोड़ा कन्वर्ट कर देते थे अपनी लैंग्वेज और अपने प्रोनाउंसिएशंस के वॉइस एक्सेंट के हिसाब से। लेकिन अमित्रघात बिंदुसार थे। और इसके साथ ही इनके बारे में एक और पॉइंट है जो यहीं पे ऐड कर देते हैं हम। He had a Greek friend, Greek friend नहीं, Greek king as a friend. He had a Greek king as a friend named, Greek king as a friend named Antiochus. तो इनका और एंटियोकस नाम के ग्रीक किंग के बीच में काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। और ये दोस्ती ऐसी नहीं थी कि ये शाम को मिलते थे किसी जगह पे और वहाँ पे बैठ के बातें करते थे, वो वाली बात नहीं थी। ये लेटर्स लिखा करते थे एक दूसरे को। एंशिएंट और मेडाइवल टाइम्स में जब मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन बहुत अच्छे नहीं थे तो लेटर्स के थ्रू ही एक दूसरे से ज़्यादातर कम्युनिकेट किया जाता था और बहुत दूर दूर तक के इलाकों में रूलर्स एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन रखते थे। इसी प्रोसेस में इस कम्युनिकेशन ने इन दोनों को बहुत अच्छा दोस्त बना दिया, मित्रघात और एंटियोकस को। और इनके बीच में एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन हमको पता चलता है। वो इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन क्या था? इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन ये था कि एक बार अमित्रघात ने एंटियोकस को कहा कि यार तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो, मैंने सुना है कि तुम्हारे इलाके में बहुत अच्छी मीठी शराब मिलती है, तुम्हारे इलाके में बहुत अच्छे सूखे अंजीर मिलते हैं और तुम्हारे इलाके में बहुत अच्छे विद्वान स्कॉलर्स मिलते हैं। मैं चाहता हूं कि एक दोस्त होने के खातिर, एक दोस्त होने के नाते ये तीनों तुम मेरे पास पहुंचाओ। तो एंटियोकस इसके जवाब में उनको बहुत सारी शराब भिजवाते हैं, बहुत सारे ड्राइड फिग्स यानी कि सूखे अंजीर भिजवाते हैं, लेकिन वो ग्रीक फिलोसोफर नहीं भिजवाते, ये कह के कि Greek philosophers are not the commodity of exchange. तो ये एक छोटी सी बात है जिससे सिर्फ इतना पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस हमको समझ में आता है कि उस समय की जो रूलर्स हुआ करते थे ये एक दूसरे से कनेक्टेड थे बहुत दूर दूर तक के इलाके में, एंड स्पेशली अमित्रघात के दोस्त बहुत दूर दूर तक थे। ग्रीक किंग्स भी अमित्रघात से दोस्ती करना चाहते थे क्योंकि अगर दोस्ती नहीं करी तो शायद वो घात कर दे, क्योंकि उसका नाम ही अमित्रघात था। तो इनके दोस्त बहुत सारे थे और दुश्मन इनके जिंदा नहीं बचते थे, ऐसा टाइटल इनको मिलता है। और ये इनका जो मैंने बताया आपको स्टोरी का एंटियोकस, तो आगे भी लिख देता हूं मैं, from whom बिंदुसार, इसका नाम बिंदुसार क्यों था, ये भी एक इंटरेस्टिंग कहानी है कि आचार्य चाणक्य चंद्रगुप्त को थोड़ा-थोड़ा जहर दिया करते थे खाने में मिला के। वो थोड़ा-थोड़ा जहर इसलिए देते थे बचपन से ही ताकि उसके अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो जाए और जहर के प्रति वो कंप्लीटली इम्यून हो जाए कि कभी सम्राट बनने के बाद गलती से किसी ने इसको जहर दिया, पॉइजन दिया तो ये मरे नहीं। लेकिन धीरे धीरे करके उन्होंने जहर की मात्रा भी बढ़ा दी थी थोड़ी जब चंद्रगुप्त बड़े हुए थे। तो इनका खाना बहुत अलग बनता था और काफ़ी जहरीला होता था किसी नॉर्मल इंसान के लिए। एक बार जब इनकी वाइफ प्रेग्नेंट थी तो उन्होंने इनका खाना खा लिया गलती से, जिसके बाद वो बुरी तरह से तड़पने लग गई और ये क्लियर हो गया कि वो बच नहीं पाएंगी। तब बिंदुसार, तब आचार्य चाणक्य ने उस मरती हुई औरत का सिजेरियन करवाया था और इस बच्चे को निकाल लिया था। लेकिन कुछ ग्रंथ ये कहते हैं कि उस बच्चे के ऊपर जहर का कुछ असर हो गया था जो उसके गर्भ में था, प्री मैच्योर था, सात एक महीने का बच्चा रहा होगा वो गर्भ के अंदर, उसको निकाल लिया था। लेकिन उस जहर के प्रभाव से उसके माथे के ऊपर काफ़ी चमड़ी जल गई थी और आगे जब वो बड़ा हुआ बच्चा तो वो एक बिंदु जैसा नजर आता था, बहुत बड़ा, और इसीलिए उसका नाम बिंदुसार पड़ गया था। Antiochus from whom Bindusara demanded, क्या क्या डिमांड किया था इन्होंने? स्वीट वाइन, दूसरा ड्राइड फिग्स और तीसरा अ ग्रीक स्कॉलर, जिसमें से क्या क्या दिया उसको? स्वीट वाइन दे दी, ड्राइड फिग्स दे दिए, ग्रीक स्कॉलर नहीं दिया। ये कह के कि हम अपने ग्रीक स्कॉलर्स को बहुत सम्मान करते हैं उनका और उनको हम ऐसे किसी के साथ एक्सचेंज नहीं कर सकते, वेरी सॉरी। तो ये एक फैक्ट याद रख लेना। उसके बाद एक और फैक्ट है इनसे जुड़ा हुआ जो आप याद रख लेना, Bindusara was a follower of Ajivaka sect. ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है इस मौर्य वंश डायनेस्टी के अंदर जो मुझे किसी और इतिहास की डायनेस्टी में देखने को नहीं मिलती कि पहला रूलर चंद्रगुप्त एक जैन बन गया था, दूसरा रूलर बिंदुसार आजीवक सेक्ट को फॉलो करने वाला बन गया था, और जो तीसरा इंपॉर्टेंट रूलर आएगा जिसका नाम अशोक है वो बुद्ध बन गया था, या बुद्ध नहीं बन गया था, बौद्ध बन गया था, बुद्धिस्ट बन गया था। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक पॉइंट है यहाँ पे कि तीनों ही रूलर्स अलग-अलग रिलीजन को फॉलो करते थे, यानी कि दादाजी जैन थे, पिताजी आजीवक थे और पुत्र बुद्धिस्ट बन गया था। लेकिन ये दिखाता है कि एंशिएंट इंडिया कितना सेक्युलर था और लोग किसी रिलीजन को इसीलिए नहीं चूज करते थे क्योंकि उनके मम्मी पापा उस रिलीजन को फॉलो करते थे। लोग किसी रिलीजन को इसलिए चूज करते थे जब उन्हें वो रिलीजन सही मायनों में सही लगता था, जो वे ऑफ लाइफ उनको सही लगता था वो उस वे ऑफ लाइफ को चूज करते थे, वो उनका रिलीजन होता था। और इसमें किसी तरह का कोई इंसल्ट नहीं होता था, कोई ऑफेंस नहीं होता था। किसी ने अगर कोई रिलीजन फॉलो कर लिया तो it was just a way of life which they were following according to them. और फिर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट सम्राट बिंदुसार के बारे में, during his last days, during his last days there was war of succession, उत्तराधिकार का संघर्ष, war of succession between his sons, of which Ashok emerged victorious, of which Emperor Ashok emerged victorious. ये आखिरी पॉइंट है इनसे जुड़ा हुआ कि जब इनकी डेथ होने वाली थी उस वक्त इनके कई बेटों के बीच में उत्तराधिकार का संघर्ष छिड़ गया। वैसे बिंदुसार ने अपने सबसे बड़े बेटे जिनका नाम सुषिम्न था उनको थ्रोन का सक्सेसर डिक्लेयर कर दिया था, लेकिन इन्हीं के मिनिस्टर बिंदुसार के एक मिनिस्टर राधागुप्त को यह लगता था कि एम्परर अशोक बनने के लिए ज्यादा केपेबल है, क्योंकि अशोक ने एक राजकुमार रहते हुए उज्जैन के प्रोविंस को गवर्न किया और बहुत अच्छा गवर्न किया। वहीं उसके मुकाबले तक्षशिला के प्रोविंस को जब गवर्न कर रहा था सुषिम्न, तो उसने बहुत खराब गवर्नेंस किया। साथ ही साथ सुषिम्न काफी एरोगेंट भी था और इसीलिए राधागुप्त चाहते थे कि बिंदुसार की डेथ के बाद सुषिम्न नहीं बने रूलर, अशोक बने, जबकि बिंदुसार ने डिक्लेयर कर दिया था कि सुषिम्न ही बनेंगे रूलर, लेकिन ज्यादातर लोग सुषिम्न को केपेबल नहीं मानते थे। इसीलिए यहां पे फिर कॉन्स्पिरेसी होती है। एम्परर अशोक जल्दी पहुंचते पाटलिपुत्र, अपने मरते हुए पिता से मिलने के बहाने, और पिता की डेथ के बाद में थ्रोन को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। सुशिम्न बहुत देर से पहुंचते हैं और सुशिम्न को वहीं ब्लॉक कर दिया जाता है। सुशिम्न बाकी भाइयों को अपने साथ मिला के अशोक के अगेंस्ट एक युद्ध छेड़ देते। चार साल तक ये लड़ाई चलती। 273 बीसी से अशोक ने थ्रोन को कैप्चर कर लिया था, लेकिन अभी तक वो ऑफिशियली राजा नहीं माने गए थे क्योंकि उनके भाई उनको चुनौती पेश कर रहे थे। लेकिन इन चार सालों में एम्परर अशोक ने अपने सारे भाइयों को एक एक करके ख़त्म किया और एक एक करके ख़त्म करके फाइनली एम्परर अशोक रूलर बनते हैं इन द ईयर 269 बीसी में रूलर बनते हैं and up to 232 BC he continued to rule. बड़ा लंबा इनका भी दौर रहा रूल करने का। 273 बीसी से ही थ्रोन इनके पास आ गया था, लेकिन ऑफिशियल डिक्लेरेशन कोरोनेशन इनका 269 बीसी में होता है और इसीलिए यहीं से इनके टाइमलाइन की शुरुआत होती है। एम्परर अशोक की एज ए रूलर लाइफ बड़ी इंटरेस्टिंग और बहुत टर्न्स और ट्विस्ट भरी रही। कैसा हुआ इनके साथ में जरा हम देखते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में, इनकी लाइफ को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। ऐसे करते हैं अपन, his life is divided in three parts. कौन कौन से तीन पार्ट्स में इनकी लाइफ को डिवाइड कर सकते हैं, करते हैं जरा। सबसे पहला है इनका फेज जब ये रूलर बनते हैं उसकी बात की बात कर रहा हूं मैं। हिज लाइफ को करेक्ट कर देता हूं मैं, his life as a ruler. अब ठीक है, तो पहला पार्ट है इनकी लाइफ एज अ रूलर का, वो है काम अशोक। दूसरा पार्ट इनकी लाइफ का है दैट इज चंड अशोक, और तीसरा पार्ट है इनकी लाइफ का दैट इज धम्म अशोक। अब क्या डिफरेंस है तीनों पार्ट्स में इनके लाइफ के? तो काम अशोक है जो कि शुरुआती फेज, इतने ज़्यादा स्ट्रगल के बाद जब ये रूलर बनते तो शुरू के कुछ साल प्लेजर सीकिंग में ही निकालते हैं। एक राजा जिसको किस किस तरह के भोग विलास उपलब्ध हो सकते थे वो सारे भोग विलासों में डूब जाते हैं। तो शुरुआती फेज इनका प्लेजर में बीतता है, इसलिए इनकी लाइफ के एक फेज को काम अशोक कहा गया है, अशोक द प्लेजर।
सीकर। फिर एक लाइफ का इनका फेज आता है when he becomes aggressive and he launched a massive invasion in the Kalinga territory, और ये इनका लाइफ का फेज है चंड अशोक, यानी कि when he launched an invasion in Kalinga approximately 262 BC में, अप्रॉक्सीमेटली 262 बीसी में इन्होंने मैसिव, uh, इन्वेजन लॉन्च किया था and conquered it after large scale bloodshed. बहुत बड़े पैमाने पर हत्याएँ हुई थी, खून बहा था, जिसके बाद ही ये कलिंग को जीत पाए थे। अब वो कलिंग जो था वो कहाँ पे था उसकी भी अपन बात कर लेते हैं। इसी नक्शे की तरफ आगे हम बढ़ते हैं। अब इस नक्शे में अपन ने देखा था कि ये उत्तर पश्चिम का इलाका, उत्तर मध्य और पूर्व का इलाका तो चंद्रगुप्त जीत चुके थे। बिंदुसार ने डॉट डॉट्स में आगे बढ़ते हुए दक्षिण तक अपने साम्राज्य को फैलाया था। अब हम लोग उस एरिया को मार्क करेंगे जो एम्परर अशोक ने जीता था, और वो एम्परर अशोक का कंट्रीब्यूशन था mauryan empire के एक्सपेंशन में। तो उसको भी किसी मार्क से, किसी मार्क से मार्क कर देते हैं। मार्क कैसा बनाए, स्क्वायर बनाए, ट्रायंगल्स बना देते हैं। ये ट्रायंगल्स का इलाका, this also becomes the Mauryan empire, ये भी mauryan empire का हिस्सा बन जाता है। और यहाँ पे अपन इंडिकेट कर देते हैं कि ट्रायंगल्स बिलोंग टू अशोक। तो सम्राट अशोक ने कलिंग को जीता और mauryan empire को वहाँ पे फैला दिया। बिंदुसार ने दक्षिण को जीता और mauryan empire को वहाँ फैला दिया। उनसे पहले ही उत्तर पश्चिमी भारत, सिंधु के घाटी, सिंधु घाटी के मैदान और गंगा घाटी के मैदानों को पहले ही चंद्रगुप्त यूनिफाई कर चुके थे। और इस तरह से ये मैसिव mauryan empire बनता है। जितना बड़ा एम्पायर बाद में बहुत कम रूलर्स बना सके थे। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि धम्म अशोक क्या होता है। तो अब क्या होता है कि जब ये मैसिव ब्लड शेड होता है, लार्ज स्केल पे ब्लड शेड होता है, तो इसी की वजह से एम्परर अशोक को बहुत गिल्ट भी फील होता है। और उस गिल्ट से दूर जाने के लिए एम्परर अशोक रिलीजन का सहारा लेते हैं।
जब एम्परर अशोक रिलीजन का सहारा लेते हैं उस गिल्ट से दूर जाने के लिए, उसी प्रोसेस में एम्परर अशोक बुद्धिज्म के क्लोज आने लगते हैं, क्योंकि बुद्धिस्ट मॉन्क्स के सरमन्स में उनको काफ़ी रिलीफ मिलने लगता है। और देखते ही देखते एम्परर अशोक इतने ज़्यादा बुद्धिस्ट मॉन्क्स के सरमन्स को सुनने लगते हैं कि बाद में खुद ही बुद्धिस्ट बन जाते हैं। और फिर एज अ बुद्धिस्ट उनकी जो लाइफ आगे बढ़ती है, जिस तरह की पॉलिसीज उनकी होती है जो कि कंप्लीटली नॉन वायलेंस के ऊपर बेस्ड थी, उस फेज को कहा जाता है धम्म अशोक। तो यहाँ पे मैं धम्म अशोक के बारे में लिख लेता हूँ। After the Kalinga war Ashoka became passive, giving, giving up, छोड़ दिया, giving up the policy of warfare, युद्ध की नीति को त्याग दिया पूरी तरह से, and decided to spread the and decided to spread the, क्या डिसाइड किया, क्या स्प्रेड करने का डिसाइड किया, decided to spread the message of virtue. इसी मैसेज ऑफ वर्च्यू को हम कहते हैं अशोक का धम्म। Decided to spread the message of virtue. Virtue मतलब होता है अच्छे गुण, तो अच्छी बात, अच्छे गुणों को फैलाने की उन्होंने कोशिश करी कि अब राज्य नहीं फैलाना है, अब अच्छी बातों को, अच्छे संदेशों को लोगों तक पहुंचाना है, ताकि लोग भी हिंसा का त्याग करें और लोग भी वर्चुअस बने। उसी को अशोक का धम्म कहा गया है, या धम्म अशोक के फेज में अशोक ने यही किया था। एक और पॉइंट इसमें नोट कर सकते हैं, he also spread Buddhism in Sri Lanka. He also spread Buddhism in Sri Lanka and South East Asia. जो आज दक्षिण पूर्व एशिया है, ये दक्षिण पूर्व एशिया प्रीडोमिनेंटली एक बुद्धिस्ट इलाका है। श्रीलंका भी प्रीडोमिनेंटली आज एक बुद्धिस्ट इलाका है। Majority of the Buddhist population is residing in these two areas, and Buddhism in these two areas was propagated and spread by none other than Emperor Ashok. ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है एम्परर अशोक का बौद्ध धर्म को फैलाने के मामले में। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि सम्राट अशोक का धम्म क्या है। What is Ashoka's Dhamma? Emperor Ashok का धम्म है क्या आखिर? तो सबसे पहले मैं इसको डिफाइन कर देता हूं आपके लिए, फिर इसको समझना शुरू करेंगे। It is the code of conduct which was spread by emperor, which was spread by emperor to the common people in order to make them, in order to make them virtuous, in order to make them virtuous, उनको अच्छा बनाने के लिए, वर्चुअस बनाने के लिए सम्राट अशोक ने जिन संदेशों को स्प्रेड किया वही अशोक का धम्म कहलाए थे। क्यों किया ऐसा? Because virtuous people in the empire could be ruled without the use of iron fist or violence.
सम्राट अशोक जब बुद्धिस्ट बने और सम्राट अशोक ने जब ये तय किया कि अब वो क्योंकि बुद्धिस्ट बन गए, अहिंसा के रास्ते पर चलेंगे, युद्ध नहीं करेंगे, तो उन्होंने तय किया कि अब मुझे अपने इतने बड़े देश को चलाना है और मेरी नीति यह है कि मैं युद्ध भी नहीं करूंगा, तो कहीं ऐसा ना हो कि देश के लोग उद्दंड हो जाएं, मेरी शराफत को, मेरी कमजोरी समझने लग जाएं। तो उन्होंने कहा कि क्यों ना लोगों को अच्छा बनाया जाए, लोगों को वर्चुअस बनाया जाए। अगर लोग वर्चुअस हो जाएंगे तो उनको रूल करना बहुत आसान होगा और बिना हिंसा का प्रयोग किए उनको डिसिप्लिन में रखा जा सकता है और उनके ऊपर रूल किया जा सकता है। लेकिन उसके लिए लोगों को वर्चुअस बनाना होगा और वर्चुअस बनाने के लिए अपने संदेशों को, वर्चुअस मैसेजेस को फैलाना होगा। इन्हीं वर्चुअस मैसेजेस को अशोक का धम्म कहा गया है। अब एक और पॉइंट आता है यहाँ पे, एम्परर अशोक, भाई हम अशोक को ये मैसेजेस फैलाने भी तो थे, तो वो कैसे फैलाते? कोई बल्क एसएमएस तो कर नहीं सकते थे क्योंकि उस वक्त मोबाइल फोन होता नहीं था। तो अपने संदेशों को लोगों तक कैसे पहुंचाएं, तो उसका उन्होंने जो तरीका ढूंढा था वो था रॉक इंस्क्रिप्शंस और पिलर इंस्क्रिप्शंस, यानी कि बड़ी-बड़ी चट्टानों के ऊपर अपने संदेश लिखवाएं सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग इलाकों में। और इस तरह अलग-अलग इलाकों के लोग उन मैसेजेस को देखेंगे, पढ़ेंगे और उसको धीरे-धीरे आत्मसात करेंगे, उसको अपनी हैबिट में इनकलकेट करेंगे और इस तरह वो वर्चुअस होते जाएंगे। ऐसी अशोक की उम्मीद थी। तो सम्राट अशोक ने इन मैसेजेस को फैलाने के लिए, Ashoka in order to spread these messages, in order to spread these messages, commissioned the construction of commissioned the construction of several rock and pillar edicts. Edicts जिनको हिंदी में अभिलेख कहते हैं। सपोज अगर ये रॉक होती तो इस रॉक के ऊपर मैं कैसे लिखता, कोई नुकीली सी चीज लेकर इसके ऊपर गोद देता और उसको लिख देता। यही है एडिक्ट। ये एक अभिलेख होता है, इंस्क्रिप्शन होता है। एंशिएंट इंडिया के अंदर कोई भी रूलर अपनी कोई ग्लोरी को, अपनी कोई अचीवमेंट को दुनिया के सामने बताने के लिए, आने वाली जनरेशन्स तक को उस बात को बताने के लिए किसी पिलर के ऊपर लिख दिया करते थे और या किसी रॉक के ऊपर लिख दिया करते थे। ये एक ऐसा सोर्स होता था जो ऑलमोस्ट नॉन पेरिशेबल होता था, क्योंकि लिखने को वो ग्रंथ भी लिख सकते थे, लेकिन ग्रंथ कब तक सर्वाइव करेगा, क्योंकि वो पेरिशेबल मटेरियल पे लिखा जाता था।
तो इसीलिए कई रूलर्स ऐसे मैसेजेस को, और ख़ास तौर पे ऐसे मैसेज जो कॉमन लोगों को दिखाने, वो तो किसी ऐसी जगह पे रखने पड़ेंगे जो सबको अवेलेबल हो, सबको दिखाई दे, सबको एक्सेसिबल हो। तो रॉक्स और पिलर्स से अच्छा कुछ भी नहीं था पूरे सब कॉन्टिनेंट में, इसीलिए कई रॉक और कई पिलर इंस्क्रिप्शंस एम्परर अशोक बनवाते हैं और इन्हीं रॉक पिलर इंस्क्रिप्शन से हमको एम्परर अशोक के धम्म के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी मिलती है, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट भी है। तो अब हम ये देखेंगे कि उनके कितने पिलर और कितने रॉक एडिक्ट्स थे और उस पर क्या-क्या इंफॉर्मेशन हमको हासिल होती है। सबसे पहले बात करेंगे हम 14 मेजर रॉक एडिक्ट्स की, जो अफगानिस्तान, आज के पाकिस्तान, आज के इंडिया, आज के बांग्लादेश, सभी जगहों से मिले हैं, कुछ नेपाल के इलाकों से भी मिले हैं। तो इतने पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट से बहुत सारे एडिक्ट्स मिले हैं जिनको 14 मेजर रॉक एडिक्ट्स कहा गया है। ये 14 मेजर रॉक एडिक्ट्स कोई 14 रॉक्स नहीं है, ये एक रॉक है जिसके ऊपर 14 पॉइंट्स लिखे गए हैं और ऐसी रॉक जिनके ऊपर ये 14 पॉइंट्स लिखे गए हैं हमको इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग इलाकों से मिलती है। तो वो कौन-कौन से इलाकों से मिलती है, एक एक करके हम इसको यहाँ पे लिखना शुरू करते हैं। मैं आपको इंडिकेट करना शुरू करता हूँ कि कहाँ कहाँ से हमको इस तरह के 14 मेजर रॉक एडिक्ट्स मिलते हैं। सबसे पहला 14 मेजर रॉक एडिक्ट में सबसे पहला जो हमको मिलता है वो मिलता है कंधार से। ये लिख दिया कंधार। कंधार का है प्रेजेंट डे अफगानिस्तान में। फिर हमको मिलता है नॉर्थ पाकिस्तान से, तो पहले मैं यहाँ पॉइंट कर देता हूँ और यहाँ करके लिख देता हूँ शाहबाज गढ़ी। शाहबाज गढ़ी नाम की जगह से हमको मिलता है। वहीं नॉर्थ पाकिस्तान में एक और जगह है, इसको भी मार्क कर देता हूँ मैं। ये जगह है मनशेरा। इस मनशेरा से भी हमको एक ऐसा एडिक्ट मिलता है। फिर एक ऐसा एडिक्ट हमको प्रेजेंट डे उत्तराखंड में मिलता है, देहरादून के पास में कलसी नाम की जगह पे, इसको यहाँ मार्क कर देता हूँ कलसी। फिर ऐसा ही एक एडिक्ट हमको मिलता है कहाँ पे, बिल्कुल यहाँ सौराष्ट्र में, साउथ गुजरात के इलाके में, और इसको मैं मार्क कर देता हूँ, इसका नाम है जूनागढ़। फिर हमको ऐसा ही एक एडिक्ट मिलता है कहाँ से, मुंबई के पास में एक जगह है, वहाँ से मिलता है हमको एक ऐसा एडिक्ट, वो भी मार्क कर देते हैं सुपारा। फिर ऐसा ही एक एडिक्ट हमको मिलता है प्रेजेंट डे कर्नाटक के इलाके से, जिसको हम मार्क कर देते हैं, लिख देते हैं गुलबर्गा।
गुलबर्गा। एक और एडिक्ट मिलता है आंध्र प्रदेश के इलाके से, उसका नाम था, उस जगह का नाम था येर्रागुड़ी। एक और एडिक्ट मिलता है प्रेजेंट डे उड़ीसा से, जो कि धौली नाम की जगह थी। सॉरी, ये हमको यहाँ से जो एडिक्ट मिलता है जौगढ़ और गंजम नाम की जगह से मिलता है, तो ये है जौगढ़ एंड गंजम। तो जौगढ़, गंजम, येरागुड़ी, गुलबर्गा, सुपारा, जूनागढ़, कंधार, शाहबाजगढ़ी, मनशेरा, कलसी, इतने जगहों से हमको ऐसे एडिक्ट्स मिले हैं जिसके ऊपर ये मैसेजेस लिखे हुए हैं, जिनको 14 मेजर रॉक एडिक्ट्स कहा जाता है। अब इन 14 मेजर रॉक एडिक्ट्स में लिखा क्या गया है क्लियरली हम यहाँ पे देख सकते हैं। पहला पॉइंट लिखा गया है इसमें कि एनिमल सेक्रीफाइस प्रोहिबिशन। सम्राट अशोक कहते हैं कि अननेसेसरीली जानवरों की हत्या ना की जाए, चाहे वजह जो भी हो, एंटरटेनमेंट के लिए शिकार हो या फिर खाने के लिए फूड हो। बहुत रेयर, मतलब जहां तक वो कहते हैं कि पॉसिबल हो एनिमल्स को ना मारा जाए। रॉयल किचन में भी वो कहते हैं कि सिर्फ दो मोर और एक हिरण ही मारे जाएं डेली, उससे ज़्यादा जो भी रॉयल फैमिली के लोग नॉनवेज खाते थे वो उनको भी इंस्ट्रक्ट करते हैं कि भाई इससे ज़्यादा आप भी मत किलिंग किया करो, क्योंकि वो शायद वेजिटेरियन हो गए होंगे, ये भी कोई क्लियर नहीं है कि वो वेजिटेरियन हुए थे या नहीं हुए थे, लेकिन अगर हम मान लें कि वो वेजिटेरियन हो गए थे तो भी उनके फैमिली के सभी लोग वेजिटेरियन तो नहीं हो गए होंगे, तो भाई जो दूसरे खाते थे उनके लिए तो बनता होगा किचन में, तो उस पर भी उन्होंने थोड़ा सा प्रोहिबिशन या रेस्ट्रिक्शन लगाया था कि रोज़ एक हिरण और दो मोर से ज़्यादा ना मारे जाएं। दूसरा पॉइंट वो कहते हैं मेडिकल फैसिलिटी फॉर ऑल, जिसका मतलब वो ये कहते हैं कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे प्लांट्स ग्रो किए जाएं किंगडम के अंदर जिससे कि लोगों को मेडिसिनल वैल्यू, जिससे कि लोगों को मेडिस, सॉरी, जिससे लोगों को हेल्थ बेनिफिट्स मिले, यानी वो प्लांट्स मेडिसिनल वैल्यू के होने चाहिए और लोगों को किसी न किसी तरह से कोई ना कोई हेल्थ बेनिफिट पहुंचाते रहें। तीसरा वो पॉइंट कहते हैं generosity to scholars and Dhamma preaching. वो ये कहते हैं कि भाई चाहे जो भी विद्वान हो, चाहे वो ब्राह्मण विद्वान हो, चाहे वो जैन विद्वान हो, चाहे वो बुद्धिस्ट विद्वान हो, या आजीवक हो, या चारवाक हो, या किसी भी धर्म संप्रदाय का विद्वान हो, अगर वो एक विद्वान है, स्कॉलर है, तो उसका सम्मान किया जाना चाहिए। चौथा पॉइंट, धम्म घोष ओवर भेरी घोष, इंपॉर्टेंट।
दरअसल वो ये कहते हैं कि भेरी घोष अब नहीं करेंगे हम। भेरी घोष का मतलब होता था वॉर। पुराने ज़माने में जब युद्ध पे जाते थे राजा तो बड़े-बड़े ढोल नगाड़े बजाते थे, तो ये सारे ढोल नगाड़े जो बजते थे इसको भेरी घोष बोलते थे। तो अशोक कहते हैं कि अब हम भेरी घोष नहीं करेंगे, यानी कि सिंपली हमको इस पॉइंट में समझ में आ रही है ये चीज़ कि उन्होंने वॉरफेयर की पॉलिसी को कंप्लीटली छोड़ दिया था और उन्होंने उसके बदले में कहा कि अब सिर्फ धम्म घोष होगा, मतलब कि वर्चुअस बातों का प्रचार होगा हमारे राज्य में, हमारे साम्राज्य में, और हम बाहर भी जाएंगे तो वर्चूज को ही फैलाएंगे, अब हम युद्ध नहीं करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो एम्परर अशोक की वॉरफेयर को छोड़ देने की पॉलिसी को बता रहा है। पांचवा, Dhamma Mahamatra and treatment of slaves. Emperor Ashoka ये कहते हैं कि धम्म के मैसेजेस फैलाना इतना ज्यादा जरूरी है कि उसके लिए अलग से ऑफिसर अपॉइंट करने पड़ेंगे हमको। और पांचवें पॉइंट में हमको ये बात समझ में आ रही है कि डेफिनेटली उन्होंने धम्म महामात्र नाम के स्पेशल ऑफिसर्स रिक्रूट किए थे जिनका काम सिर्फ और सिर्फ ये धम्म के मैसेजेस को फैलाना था। इतने ज़्यादा सीरियस थे ये अपने धम्म के मैसेजेस को लेकर। और साथ ही साथ इस पॉइंट में वो ये भी कहते हैं कि भाई जो गुलाम है, जो स्लेव्स हैं, उन स्लेव्स के साथ भी अच्छा बर्ताव करना चाहिए, इंसानियत भरा बर्ताव करना चाहिए, ह्यूमैनली ट्रीटमेंट उनका होना चाहिए, भले ही वो किसी लड़ाई में हार गए हों या उनको किसी ने बेच दिया हो। अनफॉर्चुनेटली एंशिएंट मेडाइवल इंडिया में लोग खरीदे बेचे जाते थे, तो वो कहते हैं कि भाई ऐसा कोई है जो खरीद दिया गया है, बेच दिया गया है, उसके साथ भी अच्छा व्यवहार होना चाहिए। सॉरी, छठे पॉइंट में वो ये कह रहे हैं king's desire for welfare of people. Emperor Ashoka बोलते हैं चाहे मैं कहीं पे भी रहूं, अगर लोगों के वेलफेयर से जुड़ी हुई कोई बात है तो मुझे इन्फॉर्म करो, चाहे मैं सो रहा हूं, अपनी रानियों के साथ में हूं या गार्डन में बैठा हुआ हूं, कहीं पे भी हूं, अगर लोगों के वेलफेयर से जुड़ी हुई कोई बात है मुझे बेझिझक बताओ। नेक्स्ट पॉइंट, रिलीजियस टॉलरेंस। सातवां इंपॉर्टेंट पॉइंट है रिलीजियस टॉलरेंस। एम्परर अशोक ये कहते हैं कि किसी को भी दूसरे रिलीजन को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए। अगर कोई ऐसा करता है तो वो अपने ही रिलीजन को नुकसान पहुंचा रहा होता है, और इसीलिए वो कहते हैं कि सभी रिलीजन्स को एक दूसरे के साथ टॉलरेंटली रहना चाहिए। तो ये पॉइंट तब भी उतना ही रेलेवेंट था और आज भी उतना ही रेलेवेंट है। Next point, Ashoka's visit to Bodh Gaya. Emperor Ashoka ने बोध गया में विजिट किया होगा और उसके बारे में यहाँ पे मेंशन किया गया है। बोध गया वो जगह थी जहाँ पे गौतम बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था, सुप्रीम नॉलेज मिला था। Next point is criticism of ritual. Ninth point is criticism of rituals.
नौवे पॉइंट में वो ये कहते हैं कि भारत में बहुत सारे ऐसे अननेसेसरी रिचुअल्स हैं जो कि नहीं होना चाहिए, और अशोक कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि उन रिचुअल्स को करने से कुछ प्राप्त होता है। ये एम्परर अशोक का पर्सनल बिलीफ था, पर्सनल व्यू था, बट उन्होंने यहाँ पे लिखा है। Tenth is giving up desire for fame. वो अपने ऑफिसर्स को कहते हैं यहाँ पे कि ऑफिसर्स, तुम फेम की डिजायर जो है तुम्हारे मन में कि मैं ये अचीव करूँ, वो लड़ाई जीतूं, इतना धन कमाऊं, मेरा नाम हो, ये फेम की डिजायर कंप्लीटली ड्रॉप कर दो और लोगों का वेलफेयर करने की डिजायर इसकी जगह तुम्हारे मन में होनी चाहिए। Next point, respect to elders, बड़ा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी पॉइंट है। Twelfth point, officer in charge of women welfare, मतलब कि विमेन के वेलफेयर को लेकर भी एम्परर अशोक काफ़ी जागरूक थे, अवेयर थे और इसके लिए भी इन्होंने स्पेशल ऑफिसर्स अपॉइंट किए थे। थर्टींथ एडिक्ट बहुत इंपॉर्टेंट एडिक्ट है, इसको मैं स्टार मार्क कर देता हूँ। कई एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन पूछा गया है। कौन-कौन से एडिक्ट से क्वेश्चन पूछा गया मैं बता देता हूँ आपको। रिलीजियस टॉलरेंस वाला इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछा गया है। भेरी घोष ओवर धम्म घोष वाला इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछा गया है। हम्म, और ये भी इंपॉर्टेंट है, पर इस पे एक ही स्टार मार्क करता हूँ, इस पे भी एक ही स्टार मार्क करता हूँ। एनिमल सेक्रीफाइसेस पे अशोक का बोध गया का विजिट है, एक फैक्ट के तौर पे पूछा जा सकता है, ये भी स्टार मार्क कर दिया। तो ये वो सारे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पूछे गए हैं। Officer in charge of women welfare भी पूछा जा सकता है, इसके ऊपर भी स्टार मार्क कर देते हैं। ये तो आपको नंबर वाइज याद होने चाहिए कि कौन से नंबर पर कौन सा पॉइंट था, क्योंकि एग्जाम में यही पूछ लेते हैं कि सातवां अभिलेख अशोक का जो था वो किस बारे में बात कर रहा था, क्या वो एल्डर्स के रिस्पेक्ट के बारे में बात कर रहा था, वो रिलीजियस टॉलरेंस के बारे में बात कर रहा था, या एनिमल सेक्रीफाइस के बारे में बात। तो आपको पता होना चाहिए कि सातवां एनिमल सेक्रीफाइस, सातवां रिलीजियस टॉलरेंस की बात करता है। तो ये आपको बहुत अच्छे से याद करना है। थर्टींथ एडिक्ट इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एक और स्टार लगा देता हूँ इसके आगे में, ये इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें कलिंग वॉर की इंफॉर्मेशन मिलती। बहुत सारे लिटरेचर्स में बात लिखी हुई है, बुद्धिस्ट लिटरेचर्स में, कि सम्राट अशोक ने युद्ध किया था कलिंग का, उसमें बहुत सारी जनहानि हुई थी, lot of people had died, there were lot of fatal casualties. लेकिन इस बात को खुद एम्परर अशोक कंफर्म कर रहे हैं अपने इस थर्टींथ एडिक्ट के अंदर, <coughs> सॉरी, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि Kalinga war was a blunder. भले वो जीत गए थे उसको, बट उनके हिसाब से because of the numbers of lives lost in the during the war, he had termed this war as a blunder and he had warned his upcoming generation not to wage such a war. According to Emperor Ashok, as many as 1 lakh people had died in this war. That was a huge number.
In terms of any era it is a very huge number, and with respect to the era in which this war was fought, that was in 262 years before the Christ, this 1 lakh was humongous figure. एक लाख लोगों का मारा जाना एक लड़ाई के अंदर बिल्कुल भी आम बात नहीं है। ये एम्परर अशोक कह रहे हैं कि इतने लोग मारे गए थे, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। हमको पता ना कि सरकारी आंकड़े से डेथ हमेशा ज़्यादा ही होती है अनफॉर्चुनेटली, तो शायद यहाँ पे भी सरकारी आंकड़े से ज़्यादा लोग मारे गए थे, फिर भी एक लाख तक पहुँच गया सरकारी आंकड़ा। तो एम्परर अशोक कहते हैं अपनी आने वाली जनरेशन को कि such type of war should not be waged and my upcoming generation should stay away from the warfare. तो ये थर्टींथ एडिक्ट इनकी वॉरफेयर छोड़ने की पॉलिसी और कलिंग वॉर के बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन देता है। फोर्टीन्थ यहाँ पे लिखा नहीं है क्योंकि फोर्टीन्थ एडिक्ट के अंदर कोई खास ऐसी यूनिक इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है, लेकिन हाँ fourteenth rock edict is like a disclaimer कि अगर ऊपर लिखे हुए कुछ एडिक्ट जो है उसमें कोई गलती हो गई हो तो वो एम्परर अशोक की तरफ से नहीं है, वो लिखने वाले की तरफ से है। At the same time fourteenth edict के अंदर थोड़ा समराइज भी किया हुआ है इन सारे पॉइंट्स को। तो these are the 14 major rock edicts. इसके मैसेजेस क्या थे और ये कहाँ कहाँ से मिले थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे, इसके बारे में हमने बात करी। Now we will talk about 7 pillar edicts. ये 7 पिलर एडिक्ट्स थे जो कहाँ कहाँ से मिले थे? कंधार से मिले, खैबर पख्तूनख्वा से मिले, नॉर्थ पाकिस्तान, दिल्ली से मिले, इलाहाबाद से मिले यानी कि प्रयागराज का इलाका, सारनाथ से मिले, वैशा सारनाथ यानी कि आज के बनारस का इलाका, वैशाली यानी कि नॉर्थ बिहार, सांची यानी मध्य प्रदेश और अमरावती यानी आंध्र प्रदेश। लिख देता हूं जैसे Amravati is Andhra, Allahabad is Prayagraj, Sanchi is MP Madhya Pradesh, Vaishali is north Bihar, Sarnath is Varanasi, Kandahar is Afghanistan, Khyber is north Pakistan, Delhi you know very well. तो ये सारी वो जगह है जहां से हमको 7 पिलर्स मिले हैं और ये 7 पिलर एडिक्ट्स मिले हैं। तो ये एडिक्ट क्या कहते हैं देख लेते हैं। पहला एडिक्ट नंबर कहता है protection of people, very understandable. दूसरा कहता है Dhamma is truth, liberty, purity, compassion. Compassion मतलब दया।
तीसरा कहता है avoidance of harshness, pride, anger. Again वो जो वर्चू की बातें हम कर रहे हैं वही वर्चूज यहाँ पे लिखी हुई है। चौथा कहता है responsibility of officers to preach Dhamma, यानी कि ऑफिसर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो धम्म का प्रीचिंग करें। पांचवा कहता है लिस्ट ऑफ एनिमल देता है जिसको मारा ही नहीं जा सकता है। छठा कहता है वेलफेयर ऑफ पीपल प्राइम है किसी के लिए भी, रूलर के लिए। और सातवां अशोक के कामों के बारे में बता रहा है कि उन्होंने धम्म के मैसेज को फैलाने में कितनी मेहनत करी और कितना एफर्ट लगाया है। नेक्स्ट इज अदर एडिक्ट्स, कुछ और इंपॉर्टेंट एडिक्ट हैं जो इन यूनिक इंफॉर्मेशन देते हैं और कभी-कभी उनके बात, उनके बारे में पूछ लिया जाता है। कंधार में एक एडिक्ट मिला है, जिस कंधार के अंदर जो हमको एडिक्ट मिले हैं उन एडिक्ट के अंदर एक खास बात है जो उसको दूसरे पिलर एडिक्ट से बहुत अलग बनाती है, वो है उसके अंदर यूज हुई लैंग्वेज। वो जो लैंग्वेज उसके अंदर यूज हुई है वो कौन सी है? ग्रीक एंड आर्मेक। दरअसल कंधार का इलाका अफगानिस्तान का इलाका था और वहां पे बहुत सारे ग्रीक्स बसे हुए थे अलेक्जेंडर के ज़माने से ही। तो इसीलिए उस इलाके की जो ज़ुबान थी, उस इलाके की जो भाषा थी, वो भारतीय भाषा नहीं रह गई थी, बल्कि एक फॉरेन लैंग्वेज वहाँ पे प्रचलित हो गई थी, बोली जाने लग गई थी, जो ग्रीक और आर्मेइक हुआ करती थी। तो हमको वहाँ से जो एडिक्ट्स मिलते हैं वो इस लैंग्वेज में मिलते हैं। दूसरा, हमको बाराबर केव से भी एडिक्ट्स मिलते हैं। बाराबर केव्स कहाँ है? Barabar caves is in Bihar. आज जो बिहार के साउथ में गया नाम की जगह है, उसी गया नाम की जगह से कुछ केव्स मिली हैं जिन्हें बाराबर हिल केव्स कहा जाता है। तो इससे हमको ये पता चलता है कि कुछ केव्स बनाई थी बिंदुसार के ज़माने में और आजीवक सेक्ट के मॉन्क्स को उनको गिफ्ट कर दिया था ताकि वहां वो बैठ के ध्यान साधना कर सके। रुम्मिनदेई पिलर जो हमको मिलता है ये नेपाल से मिलता है और इसमें बताया गया है कि सम्राट अशोक लुम्बिनी विजिट करते। लुम्बिनी वो जगह है जहां पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, birth place of Lord Buddha. अब तो अशोक बुद्ध हो गए थे ना, बुद्धिस्ट हो गए थे, तो उनकी लाइफ के इर्द गिर्द हमेशा कुछ ना कुछ बुद्धिज्म से रिलेटेड ही रहता था। भाबरू बैरात, भाबरू बैरात प्रेजेंट डे जयपुर में, जयपुर के पास में सिचुएटेड है। मैं इसे लिख देता हूं इसको, near Jaipur. Everyone knows where Jaipur is, Rajasthan में है, कैपिटल है राजस्थान की। एम्परर अशोक का जो कन्वर्जन हुआ था, एम्परर अशोक क्या थे पहले? पहले शिव के भक्त थे, इसीलिए उनको शैव कहा जाता था। From Shaiva to Buddhist, from Shaiva to a Buddhist. जो एक कन्वर्जन हुआ था उसकी इंफॉर्मेशन हमको भाबरू बैरात से मिलती है। इलाहाबाद एडिक्ट जो हमको मिलता है वो क्वींस एडिक्ट है, क्योंकि यहाँ पे एम्परर अशोक की रानी कौरवाकी का डिस्क्रिप्शन है, उनका विवरण है। तो ये लिख देता हूं मैं, मेंशन ऑफ क्वीन, ऐसा लगता है इनके नाम से कि कौरव फैमिली की रही होंगी, इसलिए इनको कौरवाकी कहा गया, बट हाँ जो भी थी ये, इनका यहाँ पे मेंशन मिलता है। कौशाम्बी, कौशाम्बी भी उसी के पास में हुआ करता था, प्रयाग के पास में। डिवीजन इन बुद्धिज्म जो होता है आगे चल के, उसके बारे में कौशाम्बी के बारे में, कौशाम्बी के अंदर मेंशन्ड है। And Gurjara, Gurjara is in MP, Madhya Pradesh में गुर्जरा नाम की जगह है जहां पे एक एडिक्ट मिलता है हमको जिसमें पर्सनल नेम ऑफ अशोक, ज्यादातर एडिक्ट्स में एम्परर अशोक का नाम हमको मिलता है देवनाम प्रियदर्शी, लेकिन गुर्जरा का एक एडिक्ट है जिसमें देवनाम प्रियदर्शी, देवनाम प्रियदर्शी राशा, राजा अशोक लिखा हुआ रहता है। तो एम्परर अशोक का पर्सनल नेम हमको इस गुर्जरा एडिक्ट से मिलता है। दोस्तों आज के लेक्चर में इतनी ही इंफॉर्मेशन है जो मैं आपसे शेयर करूंगा और चाहूंगा कि ये सारी इंफॉर्मेशन आप अच्छे से प्रोसेस कर लो अपने दिमाग में, इसके नोट्स बना लो। इस चैप्टर को और पोस्ट मौर्यन पार्ट को हम आने वाले लेक्चर में पूरा कर देंगे। ये पार्ट वन था, पार्ट टू में इसको कंक्लूड भी कर देंगे लेक्चर को और पोस्ट मौर्यन पीरियड के बारे में भी विस्तार से बात कर लेंगे। आज के लिए इतना ही करेंगे। जय हिंद।